Hi everyone, this is Vipul Agarwal, आपका एजुकेटर। स्वागत करता हूं आपका science and fun पर बच्चों। तो इस आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं class 11th Microeconomics का चैप्टर नंबर 1 इंट्रोडक्शन का वन शॉट। एक ही वीडियो के अंदर ये चैप्टर बिल्कुल डिटेल में आप लोगों को सिखा दूंगा। आप लोगों को कोई और सोर्स से कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन एक ही वीडियो में, वो भी एकदम डिटेल में। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर नंबर 1 पर। और ये चैप्टर नंबर 1 का जो मैं वन शॉट बना रहा हूँ, ये स्पेशली, स्पेशली बच्चों की डिमांड पर मैं बना रहा हूँ। काफी सारे बच्चों ने मेरे को बोला कि सर चैप्टर नंबर 1 का वन शॉट लेकर आइए, तो बच्चों की डिमांड को देखते हुए उनकी, अ, डिफिकल्टी को सॉल्व करने के लिए ये मैं चैप्टर का वन शॉट लेकर आया हूं। देखिए बच्चों, chapter number 1 that is introduction, ये हमारा class 11th का Microeconomics का है चैप्टर। इस चैप्टर के अंदर बेसिकली आप लोग क्या सीखोगे, इस चैप्टर के अंदर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, ठीक है। जैसे इकोनॉमी क्या होती है, इकोनॉमी के कितने टाइप्स होते हैं, एक इकोनॉमी की इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या होती है, और कुछ कॉमन प्रॉब्लम जो कि हर इकोनॉमी में पाई जाती हैं। इकोनॉमिक्स का मतलब क्या होता है, Microeconomics का मतलब क्या होता है, मैक्रो इकोनॉमिक्स का मतलब क्या होता है, पॉजिटिव इकोनॉमिक्स, नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स, काफी ज्यादा बेसिक टर्म्स का मतलब इस चैप्टर के अंदर आप जानने वाले हो। ओवरऑल इस चैप्टर के अंदर आप जानोगे कि इकोनॉमिक्स जो सब्जेक्ट है उसका पर्पस क्या है, उस सब्जेक्ट का पर्पस क्या है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इस टॉपिक के अंदर देख लेते हैं कि क्या-क्या चीजें कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इकोनॉमी का मतलब क्या होता है, फिर इकोनॉमिक्स हमारी कितनी टाइप्स की होती है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या होती है, फिर उसके बाद अगर हम इन तीनों मतलब को जान गए तो उसके बाद हम समझ जाएंगे कि भैया इकोनॉमिक्स का मतलब क्या होता है, कि ये सब्जेक्ट बना क्यों है, क्या पर्पस है सब्जेक्ट के पीछे। Then positive and normative economics, then micro and macro economics, central problems of an economy, कौन सी वो कॉमन प्रॉब्लम है जो कि इकोनॉमी में हमेशा प्रेजेंट रहने वाली है। उसके बाद opportunity cost, what do you mean by the opportunity cost. उसके बाद प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, जो इस चैप्टर का मेन टॉपिक मैं कहता हूं, the most important topic, the most important topic इस चैप्टर का प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व या फिर प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटायर, जैसा भी बहुत सारे नाम है, जैसा भी बच्चों आप लोग उसे बोलोगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारे पहले टॉपिक से, जो है हमारा मीनिंग ऑफ इकोनॉमी। तो बच्चों इकोनॉमी का मतलब क्या होता है, ये टर्म आपने बहुत बार सुना होगा, Indian economy, Chinese economy, Japanese economy, US economy, European economy. Economy का मतलब आपने बहुत बार सुना होगा, लेकिन अभी तक आपको उसका एक्चुअल मतलब नहीं पता होगा। आपको इतना तो पता होगा कि इकोनॉमी कहीं ना कहीं रिलेट करती होगी मनी के साथ, ऐसा ही आप लोग सोच रहे होंगे। तो बच्चों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आप जो सोच रहे हो वो पूरी तरह से सच नहीं है। इकोनॉमी के कुछ और भी ज्यादा एस्पेक्ट्स होते हैं।
Money is not the one of the most important aspect of an economy, but कुछ और कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो कि इकोनॉमी को एक सिस्टम में कन्वर्ट करती है। तो वही हम लोग आज कैरेक्टरिस्टिक्स से कॉन्स्टिट्यूएंट्स देखते हैं। बेसिकली इकोनॉमी क्या होता है बच्चों, इकोनॉमी एक सिस्टम होता है। इसका एग्जाम्पल देते हुए मैं आप लोगों को बताता हूं कि सपोज करो, सपोज करो कि चार लोग हैं, एक हमारा है फार्मर, चार लोग हैं, एक हमारा है फार्मर, एक हमारा है डॉक्टर, एक हमारा है इंडस्ट्रियलिस्ट या फिर मैं बोल सकता हूँ क्लोथ मैन्युफैक्चरर, ठीक है बच्चों, और एक हमारा है सपोज कर लो कोई भी कार मैन्युफैक्चरर। तो अब इसके अंदर ना हम लोगों को क्या चीज देखनी है, इधर ध्यान से देखना बच्चों। आप क्या देख रहे हो कि एक फार्मर कुछ प्रोडक्शन करेगा, प्रोडक्शन में वो क्या उगाएगा भाई, फूड उगाएगा। डॉक्टर मेडिकल सर्विसेज देगा, डॉक्टर देगा हमें मेडिकल सर्विसेज। उसके बाद क्लोथ मैन्युफैक्चर हमें क्या देगा, क्लोथ देगा। और कार मैन्युफैक्चर हमें क्या देगा, कार देगा। अब आप ना क्या चीज को नोटिस कर पा रहे हो इस जगह पर कि अगर जब फार्मर फूड बनाएगा तो वो फूड किसके लिए बना रहा है, वो डॉक्टर के लिए फूड बना रहा है, क्लियर है। वो क्लोथ मैन्युफैक्चर के लिए फूड बना रहा है, वो कार मैन्युफैक्चर के लिए फूड बना रहा है, हाँ या ना। तो बेसिकली जो प्रोडक्शन करा जा रहा है बाय बाय द फार्मर, वो कंज्यूम कर रहे हैं डॉक्टर, क्लोथ मैन्युफैक्चर और कार मैन्युफैक्चर। अब जब ये फूड इन लोगों को बेचा जाएगा तो इसके पास क्या आएगा लौटकर, पैसा आएगा। इसके पास क्या आएगा बच्चों, पैसा आएगा। इसके पास मनी आएगा, मनी आएगा बच्चों। इसके पास क्या आएगा बच्चों, मनी आएगा, पैसा आएगा। अब इस पैसे का ये क्या करेगा, फिर इस पैसे को खर्चा करेगा डॉक्टर के ऊपर मेडिकल सर्विसेज लेने के लिए, क्लोथ मैन्युफैक्चर के ऊपर भैया कपड़े खरीदने के लिए, कार मैन्युफैक्चर के ऊपर कार खरीदने के लिए। तो बेसिकली आप यहाँ पर क्या देख पा रहे हो कि ये सारा जो एक, एक जो चार लोग हैं एक सिस्टम में कन्वर्ट हो गए नहीं हो गए, कि चारों लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं और चारों लोगों का प्रोडक्शन चारों लोगों ही का आपस में कंज्यूम कर रहे हैं और इस तरीके से बीच में क्या हो रहा है, मनी फ्लो हो रहा है। तो ये एक सिस्टम में कन्वर्ट हो गया, इसी को बोलते हैं इकोनॉमी। तो इकोनॉमी के अंदर बच्चों हम क्या देख पा रहे हैं, प्रोडक्शन है, बिल्कुल है, कंजम्पशन है, बिल्कुल है। प्रोडक्शन कंजम्पशन की वजह से मनी आउटफ्लो इनफ्लो हो रहा है, हाँ जी सर बिल्कुल हो रहा है। उसके बाद एक और टर्म आता है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट मतलब इनमें से जब ये लोग अपने इस बिजनेस को बड़ा करेंगे कि अभी मान के चलो फार्मर खाली 100 एकड़ लैंड पर अपनी फार्मिंग कर रहा है, फिर 200 एकड़ लैंड पर वो फार्मिंग करेगा, तो वो अपने आउटपुट को इंक्रीज कर रहा है, अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज कर रहा है। कार मैन्युफैक्चर अगर साल की 100 कार बना रहा है, फिर उसके बाद साल की 500 कार अगर बनाने लगेगा, इसका मतलब वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को इंक्रीज कर रहा है। तो एक इन्वेस्टमेंट, एक इन्वेस्टमेंट भी इसका एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। जब आप अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज करते हो, आप किसी भी सिस्टम को उसकी कैपेसिटी को बढ़ा करते हो इन्वेस्टमेंट करके।
तो बेसिकली इकोनॉमी क्या है हमारे पास, इकोनॉमी क्या है हमारे पास? इकोनॉमी का सिस्टम। इकोनॉमी का एक सिस्टम है और वो सिस्टम क्या प्रोवाइड करवाता है? वो सिस्टम लोगों को प्रोवाइड करवाता है क्या? उनको काम करने का जरिया। क्योंकि बच्चों यहाँ पर डॉक्टर था, क्लोथ मैन्युफैक्चर था, कार मैन्युफैक्चर था और फार्मर खुद था, उसको खाने के लिए तो कुछ चाहिए ना। तो बेसिकली जब इकोनॉमी आई तो फार्मर के पास एक अपॉर्चुनिटी आई कि मुझे कुछ बनाना चाहिए जिससे कि लोग वह खा सकें। बात ही समझ में नहीं है। तो फार्मर को एक मीन्स टू अर्न मिला। क्या मिला? मीन्स टू वर्क मिला, उसको काम करने का एक जरिया मिला और उसी काम करके वो क्या कमाएगा? अर्न अ लिविंग, वो पैसे कमाएगा। तो देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, उसने प्रोडक्शन करा तो पैसे कमाए, उसने कंजम्पशन करा तो उसे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मिली। बात ही समझ में? उसने प्रोडक्शन करके पैसे कमाए, पैसे जब कमाए और पैसे जब खर्च करे तब उसके बाद उसे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मिली। तो प्रोडक्शन और कंजम्पशन एक इकोनॉमी का पार्ट तो होना चाहिए। हमें याद कैसे करना है? बहुत सिंपल है। इकोनॉमी मतलब एक सिस्टम जहां पर लोगों को काम करने को मिलता है, यानी कि मींस टू वर्क मिलता है, उसके थ्रू वो लिविंग अर्न कर पाते हैं, यानी कि कुछ पैसे कमा पाते हैं। क्या प्रोसेस फॉलो करके? By the production and consumption of goods and services, goods and services का प्रोडक्शन और कंजम्पशन कर कर। क्लियर है? For example economy, Indian economy consist of all sources of production. Indian economy में आप लोग देख पा रहे होंगे कि बहुत सारे लोग हैं अलग अलग इंडस्ट्रीज में कुछ ना कुछ प्रोडक्शन करते रहते हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर में भी प्रोडक्शन हो रहा है, इंडस्ट्री में भी हो रहा है, ट्रांसपोर्ट है, कम्युनिकेशन है, बैंकिंग है, एक्सेट्रा। अब बेसिकली यहाँ पर आप बच्चों क्या देख पा रहे होंगे कि जो एग्रीकल्चर है, जो खाना आ रहा है वो यहाँ पर भी जा रहा होगा, इधर भी जा रहा होगा, इधर भी जा रहा होगा, इधर भी जा रहा होगा। बैंकिंग सर्विसेज, बाकी सारे सेक्टर जो है यूज करते हैं इसका। तो मतलब एक जगह पर जब प्रोडक्शन हो रहा है तो बाकी की सारी चीजें उस प्रोडक्शन को कंज्यूम करेंगी और बाकी की सारी चीजें जो प्रोडक्शन करेंगी वो वो एक चीज कंज्यूम करेंगी। तो बेसिकली जब एक एस्पेक्ट प्रोडक्शन करता है तो सारे बाकी एस्पेक्ट्स को कंज्यूम करते हैं और ऐसे करके पूरा एक सिस्टम बन जाता है जिसमें लोग काम करते हैं, पैसा कमाते हैं। कैसे? प्रोडक्शन और कंजम्पशन करके। तो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है, पहली प्रोडक्शन, कंजम्पशन ये बता दिया। थर्ड है इन्वेस्टमेंट और कैपिटल फॉर्मेशन, कि एक सिस्टम अगर डेवलप हुआ तो जमाने हमेशा के लिए वो सिस्टम वैसा ही तो नहीं रहने वाले ना, वो इंक्रीज करेगा, ग्रो करेगा। तो ग्रो करने के लिए इन्वेस्टमेंट लगती है। बात ही समझ में? ग्रो करने के लिए बच्चों क्या लगती है? इन्वेस्टमेंट लगती है। अगर फार्मर ने अपना फूड बेच के जो पैसा कमाया उस पैसे को हमेशा कंजम्पशन के लिए वो खर्च नहीं करेगा, कंजम्पशन के साथ वो सोचेगा भी किस तरीके से मैं अपनी फार्मिंग कैपेसिटी को इंक्रीज करूं, यानी कि कंजम्पशन के लिए खर्च करने के साथ साथ अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए पैसे को इन्वेस्ट भी करेगा। तो तीन चीजें आती हैं इंडियन एक इकोनॉमी के अंदर, production, consumption, investment. Production, consumption और इन्वेस्टमेंट। आगे देखते हैं कितनी तरीके की इकोनॉमी होती है। तीन तरीके की इकोनॉमी होती है हमारे पास, तीन तरीके की इकोनॉमी होती है। पहली होती है market economy, market economy. Second होती है हमारे पास सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी, और थर्ड होती है हमारे पास मिक्स्ड इकोनॉमी। क्या होते हैं इन तीनों के मतलब, आइए देखते हैं। पहला मार्केट इकोनॉमी, और इसे हम लोग कैपिटलिस्ट इकोनॉमी भी बोलते हैं। सुनो मेरी बात ध्यान से, मार्केट, सेंट्रली प्लान्ड और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, इन तीनों में आपको एक चीज देखनी है क्या, कि जो हमारे मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, क्या है बच्चों हमारे मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, वो कौन ओन कर रहा है। तो मार्केट इकोनॉमी के अंदर हमारे जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होंगे वो कौन ओन कर रहा होगा, कंट्रोल कर रहा होगा, ऑपरेट कर रहा होगा, प्राइवेट सेक्टर। कौन कर रहा होगा बच्चों, प्राइवेट सेक्टर। अब मैंने आप लोगों को बताई थी कि भैया एक इकोनॉमी के अंदर कुछ तो एक आम जनता होती है, जैसे हम लोग बोलते हैं क्या, पब्लिक बोलते हैं, ठीक है। और इस पब्लिक को रूल करता है, रूल मतलब इस पब्लिक को चलाती है, ऑर्गेनाइज करती है कौन, गवर्नमेंट। कौन करती है भैया, गवर्नमेंट। तो दो सेक्टर के अंदर एक इकोनॉमी डिवाइड हो जाती है। तो जहां पर आम जनता, आम जनता अकेली होगी उसे बोलते हैं बच्चों प्राइवेट सेक्टर। क्या बोलते हैं, प्राइवेट सेक्टर। जहां पर आम जनता होगी उसे बोलेंगे प्राइवेट सेक्टर, और जहां पे गवर्नमेंट होगी उसे बोलेंगे पब्लिक सेक्टर। क्या बोलेंगे, पब्लिक सेक्टर। यानी कि बेसिकली गवर्नमेंट वाले एरिया को पब्लिक सेक्टर बोलते हैं, और जहां पर आम जनता इन्वॉल्व होती है उस जगह को प्राइवेट सेक्टर बोलते हैं। तो प्राइवेट सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं रहती, और पब्लिक सेक्टर के अंदर प्राइवेट सेक्टर यानी कि आम जनता इन्वॉल्व नहीं रहती है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आप इसे याद क्या करोगे, means of production, means of production keyword है। मीन्स ऑफ प्रोडक्शन कौन ओन कर रहा है, यानी कि OCO, own control and operated, own control and operated by the private sector. आसानी के साथ याद हो जाएगा। और इसी डेफिनेशन के बेसिस पर इसके कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं। पहला, all the means of production, all the means of production are owned by the private sector, ऊपर ही दे रखा है। Private sector is free to take all the decisions regarding production, consumption and investment independently. आप देखो क्या देख पा रहे हो, एक इकोनॉमी आई, ठीक है, उस इकोनॉमी के अंदर प्रोडक्शन, कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट होगा, अभी पीछे पढ़ाया था, उसके रिगार्डिंग कुछ डिसीजंस लिए जाएंगे, ठीक है। वो डिसीजन प्राइवेट सेक्टर में कौन लेगा, मैंने अभी बताया था प्राइवेट सेक्टर में गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं देगी, तो कौन लेगा, प्राइवेट सेक्टर खुद लेगी। तो private sector itself will take the decisions regarding the consumption, production and investment independently, यानी कि वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होगी। और इसके अंदर क्या होता है, स्टिफ कंपटीशन होता है बच्चों। क्या होता है, स्टिफ कंपटीशन होता है, क्योंकि आम जनता बहुत सारे लोग हैं और वो सारे लोग कुछ भी काम कर सकते हैं, तो आपस में बच्चों क्या क्रिएट हो जाता है, कंपटीशन क्रिएट हो जाता है। कि अगर आज मैं क्लोथ की कंपनी, क्लोथ की एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोलूं, एक फैक्ट्री खोलूं, तो मैं किसी और को नहीं रोक सकता कि तू नहीं खोलेगा इस क्लोथ की कंपनी को, खोल सकते हैं। तो आपस में क्या हो जाएगा, मैं अगर क्लोथ बना रहा हूं तो मेरे जैसे और भी लोग होंगे जो क्लोथ बना रहे होंगे, और हाँ आपस में क्या हो जाएगा, स्टिफ कॉम्पिटिशन हो जाएगा। ये प्राइवेट सेक्टर में कॉम्पिटिशन देखने को मिलता है। ऑल द डिसीजन, जितने भी डिसीजन होंगे वो प्रॉफिट मोटिव गाइड करता है, यानी कि basically they do the production, consumption and investment for the motive of profit, profit कमाने के लिए करा जाता है।
The government does not interfere in economic activity. This is the main, this is important point कि भैया गवर्नमेंट इनके काम में इंटरफेयर नहीं करती। Private sector purely private, government interfere नहीं करेगी। तो जितने भी डिसीजंस होंगे प्राइवेट सेक्टर लेगा, प्राइवेट सेक्टर अपने मीन्स ऑफ प्रोडक्शन को ओन करेगा। बात आई समझ में नहीं आई? कंपटीशन काफी ज्यादा देखने को मिलने वाला है, प्रॉफिट के लिए लोग काम करते हैं, गवर्नमेंट इनके अंदर इंटरफेयर नहीं करती। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो है यूएसए। यूएसए के अंदर मार्केट इकोनॉमी चलती है, वहां पर जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, जो प्रोडक्शन होता है, कंजम्पशन होता है, इन्वेस्टमेंट होता है, सब वो प्राइवेट सेक्टर के हाथ में है, ठीक है, गवर्नमेंट उसके अंदर इंटरफेयर नहीं करती है। नेक्स्ट है हमारे पास centrally planned economy. Centrally planned economy जहां पर means of production own, control and operated, means of production OCO, means of production OCO by कौन? गवर्नमेंट। यानी कि यहां पर, यहां पर प्राइवेट नहीं होगा, प्राइवेट सेक्टर इधर बच्चों नहीं होगा, इस बात को याद रख लो, प्राइवेट सेक्टर इधर नहीं होगा। अब इसके फीचर क्या होते हैं कि जितने भी means of production are owned by the government, ऊपर देख लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितने भी डिसीजंस होंगे वो कौन लेगा? गवर्नमेंट लेगा, कंजम्पशन, प्रोडक्शन एंड इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड। बिल्कुल सेम पहले वाला का है। पहले वाले में कंपटीशन बहुत ज्यादा था, यहाँ कोई भी कंपटीशन नहीं है, क्योंकि बेसिकली गवर्नमेंट तो एक ही होने वाली है ना, गवर्नमेंट तो एक ही होने वाली है, गवर्नमेंट बॉडी तो एक ही रहने वाली है। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो अगर मान के चलो, अगर मैं सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करता हूँ, इंडिया की सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करता हूँ, तो, तो एक ही रहने वाली है, उसके रिप्रेजेंटेटिव चेंज होते रहते हैं। जैसे अभी मोदी जी हैं, इनसे पहले हमारे जो थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे, ठीक है, उनसे पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, तो ये चेंज होते रहते हैं, रिप्रेजेंटेटिव चेंज होते रहते हैं, पर जो गवर्नमेंट बॉडी होती है वो सेम रहती है। जब गवर्नमेंट बॉडी एक है तो बेटा कॉम्पिटिशन कहाँ से आएगा? बात आई समझ में नहीं आई? क्लियर है नहीं क्लियर है? और ऑल द डिसीजन, जितने भी डिसीजन लिए जाते हैं उनका एम क्या होता है? मैक्सिमाइज सोशल वेलफेयर, यानी कि इनका प्रॉफिट एम नहीं होता, इनका एम क्या होता है कि हम जो प्रोडक्शन कर रहे हैं, कंजम्पशन कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, that is only for the public, public का फायदा इसके अंदर होना चाहिए। वहीं पर प्राइवेट सेक्टर प्रॉफिट के लिए काम करता था। क्लियर है नहीं क्लियर है? नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी में बेटा प्राइवेट सेक्टर प्लस गवर्नमेंट दोनों साथ में आ जाते हैं। ये दोनों कहते हैं सुन, हमें पता है एक इकोनॉमी के अंदर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। जैसे एग्जांपल मैं इंडियन इकोनॉमी का लेता हूं, अगर इंडियन इकोनॉमी की बात करें तो इंडियन इकोनॉमी में कुछ प्रॉब्लम्स हैं। क्या प्रॉब्लम्स हैं? ओवर पॉपुलेशन। ओवर पॉपुलेशन की वजह से बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। तो ये लोग बोलते हैं यार गवर्नमेंट सोचती होगी इतनी सारी पॉपुलेशन है, इतनी सारी पॉपुलेशन को एम्प्लॉयमेंट भी देना है, भाई जब तक इनको काम नहीं मिलेगा।
ये लोग पैसा कैसे कमाएंगे, और जब तक पैसा नहीं कमाएंगे तो हमारी इकोनॉमी आगे कैसे बढ़ेगी। तो ऐसे कुछ इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये क्या करते हैं, गवर्नमेंट कहती है कि हम अकेले इस इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। कोशिश करी थी गवर्नमेंट ने, 1991 में जाके बहुत बुरी हालत हो गई थी, तब उन्हें अपनी इकोनॉमी को लिबरेट करना पड़ा था। जो हमारे रिफॉर्म्स आए थे, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए थे 1991 में, वो उसी का रीजन था। गवर्नमेंट ने कोशिश करी थी कि नहीं, हम अपने बलबूते पर इतने सारे लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे जो नहीं कर पाई थी। Then government has to decide, नहीं, हमें प्राइवेट सेक्टर को भी रोल में लाना पड़ेगा। मतलब हमें प्राइवेट सेक्टर साथ ही साथ पब्लिक सेक्टर को साथ मिलकर इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। तो जहां पर पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर एक इकोनॉमी चलाने के लिए आ गई, वहीं पर बन गई बच्चों क्या, मिक्स्ड इकोनॉमी। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इंडिया। सबसे अच्छा एग्जाम्पल इंडिया। आप यहाँ पर देखते होंगे कि यहाँ पे गवर्नमेंट कंपनीज भी हैं, साथ ही साथ प्राइवेट कंपनीज भी हैं। आपने सुना होगा गवर्नमेंट कंपनीज प्राइवेट कंपनीज दोनों मिलकर काम करती हैं। उसी रीजन में गवर्नमेंट कंपनी भी चल रही होगी, प्राइवेट कंपनी भी चल रही होगी। गवर्नमेंट कंपनी प्राइवेट कंपनी आपस में कॉम्पीट भी करती हैं इस जगह पर। तो ये मिक्स्ड इकोनॉमी के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो मिक्स्ड इकोनॉमी क्या है, ये एक ऐसा सिस्टम है जहां पर पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर यानी कि गवर्नमेंट और प्राइवेट इंडिविजुअल्स को अपने रेस्पेक्टिव रोल्स दे दिए जाते हैं for solving the central problems of the economy together. यानी कि इकोनॉमी के अंदर क्या प्रॉब्लम्स चल रही हैं, पब्लिक सेक्टर ने गवर्नमेंट को और प्राइवेट इंडिविजुअल्स को अपने अपने रोल दे दिए जाएंगे। भाई आप इन प्रॉब्लम्स के ऊपर काम करोगे, आप इन प्रॉब्लम्स के ऊपर काम करोगे, जिससे कि ओवरऑल इकोनॉमी का फायदा हो सके। और इसी को बोलते हैं हम लोग mixed economy. Mixed economy clear है। अब all the means of production are owned by the government as well as the private sector. यानी कि यहां पर जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन यानी कि रॉ मटेरियल है, लेबर है, आपका पावर है, इलेक्ट्रिसिटी है, इन सारी चीजों के ऊपर गवर्नमेंट कंपनी भी पार्टिसिपेट, मतलब गवर्नमेंट कंपनी भी इनको ओन करती है किसी किसी जगह पर, और किसी किसी जगह पर प्राइवेट कंपनी भी ओन करती है। बात आई समझ में? तो यानी कि यहां से हमें क्या पता लगा, यहां से हमें एक चीज ये पता लगी कि यहां पर ऐसा नहीं है कि सब कुछ गवर्नमेंट का या सब कुछ आम जनता का है, यहाँ पर मिलाकर दोनों का है। कुछ चीजें गवर्नमेंट कंट्रोल करती है, कुछ चीजें प्राइवेट सेक्टर कंट्रोल करता है। ठीक है, अब मिक्स्ड इकोनॉमी के अंदर क्या होता है, private sector is free to take all the decision. Private sector कहता है, मतलब गवर्नमेंट बोलती है प्राइवेट सेक्टर सुनो, आपके पास फ्रीडम है, आप कोई भी डिसीजन लो, आपकी कंपनी आप देखो कैसे चलानी है, ठीक है, आपको कैसे प्रोडक्शन करना है, कंजम्पशन करना है, इन्वेस्टमेंट करना है। लेकिन गवर्नमेंट जो है उसके ऊपर निगाह रखती है, गवर्नमेंट उसकी एक्टिविटीज को चेक करती रहती है। तभी तो गवर्नमेंट इतने सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रखे हैं। आपको कितना आप सेल कर रहे हो वो भी आपको गवर्नमेंट को बताना पड़ता है, क्योंकि गवर्नमेंट आपसे जीएसटी लेती है। जीएसटी के अंदर आपको सब कुछ बताना पड़ेगा गवर्नमेंट को। इनकम टैक्स आपने कितनी कमाई करी गवर्नमेंट को वो बताना पड़ता है। और भी बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं लॉस के अंदर जहां पर गवर्नमेंट आपको बताना पड़ेगा, उससे बताना पड़ेगा कि आप क्या कर रहे हो। तो प्राइवेट सेक्टर का फ्रीडम तो है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर को अपनी चीजें शेयर करनी पड़ती है गवर्नमेंट के साथ। In mixed economy the government में यूज टैक्सेशन। गवर्नमेंट क्या यूज करती है, टैक्सेशन।
and other mechanisms to redistribute wealth from the wealthy to the less privileged members of the society. यहाँ पर एक बात बोली गई, गवर्नमेंट हमसे टैक्स क्यों लेती है, क्यों हमसे गवर्नमेंट टैक्स लेती है? गवर्नमेंट के आगे बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्या गवर्नमेंट देखती है कि कुछ लोग इंडिया के अंदर कमा रहे हैं तो उनकी लाइफ स्टैंडर्ड अच्छी है, लेकिन कुछ लोग नहीं कमा पा रहे तो वो बहुत ज़्यादा गरीब हैं। तो बेसिकली क्या देखने को मिलता है कि एक एरिया तो बहुत अमीर है, एक एरिया बहुत ज़्यादा गरीब है। तो गवर्नमेंट देखती है यहाँ पे रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ अच्छे से नहीं हो रहा, यानी कि जो भी इंडिया के अंदर पैसा आ रहा है वो सब लोगों तक पहुंच नहीं पा रहा है, ये प्रॉब्लम है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, अमीरों से टैक्सेस लेती है। क्या करती है, अमीरों से टैक्सेस लेती है। इसी वजह से जो बच्चे जो लोग बिजनेस करते हैं ना, उनसे टैक्सेस लिए जाते हैं, जिनकी इनकम हाई होती है उनसे टैक्सेस लिए जाते हैं। तो गवर्नमेंट के पास टैक्स पहुंचता है, फिर उस टैक्स का पैसा उन गरीब लोगों की भलाई के लिए यूज करा जाता है ताकि उनके पास भी जरूरत के सामान पहुंच सके। तो बेसिकली इंडिया के अंदर जितना भी पैसा आया, गवर्नमेंट कोशिश करती है through the mechanism of taxation अमीर लोगों से पैसा लेके गरीब लोगों की भलाई के लिए लगाया जाए। तो ये एक मिक्स्ड इकोनॉमी का क्या होता है, रोल होता है। यहाँ पर बात ही समझ में नहीं आई। दोनों यानी गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों मीन्स ऑफ प्रोडक्शन को ओन करेंगे। प्राइवेट सेक्टर के पास फ्रीडम तो रहती है, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट निगाह रखती है, क्या कर रहे हो बता के करना। बात आई समझ में। तीसरा क्या कि गवर्नमेंट रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ के लिए कि भैया सब लोगों के पास एटलीस्ट बेसिक नेसेसिटीज तो हो, उस चीज के लिए टैक्सेशन लेती है अमीर लोगों से और गरीब लोगों की भलाई के लिए उस पैसे को लगाती है। बात आई समझ में, कोई प्रॉब्लम? तो यहाँ पर इकोनॉमी और इकोनॉमी के तीनों टाइप्स के मतलब आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट है इकोनॉमिक प्रॉब्लम। अब sir what do you mean by the economic problem? Economic problem को समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा स्कार्सिटी क्या होती है, क्या मतलब है स्कार्सिटी का, ठीक है। अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स को समझना पड़ेगा। इन दो टर्म को समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक को समझने से पहले। पहला क्या, स्कार्सिटी। दूसरा क्या, अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स। देखो बहुत आसान है, बहुत आसान है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर समझने। स्कार्सिटी मतलब किसी चीज की कमी होना, मैं कह सकता हूँ शॉर्टेज, ठीक है, शॉर्टेज। अब एक एग्जांपल लेके चलते हैं बच्चों, नॉर्मल से अपना रियल लाइफ एग्जांपल हम लोग लेके चलते हैं, रियल लाइफ एग्जांपल हम लोग लेके चलते हैं। बच्चों मेरी कुछ इच्छाएं हैं, मेरी कुछ वांट्स हैं, क्या है, मैं पूरा इंडिया घूमना चाहता हूँ, कुछ मेरी वांट्स हैं, ठीक है। अब मैं पूरा इंडिया तो घूमना चाहता हूँ, बट मेरी वांट्स क्या है, मुझे पूरा इंडिया घूमना है। वांट्स क्या है, इंडिया का टूर करना है, इंडिया टूर, ठीक है।
मैंने इंडिया टूर जाके कर लिया, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद जैसे ही मैंने एक बॉन्ड को सेटिस्फाई करा, मेरी अगली बॉन्ड आई निकल कर, क्या अब मुझे ना यूरोप जाना है, अब मुझे यूरोप घूमना है, ठीक है, मैंने इसको भी पूरा कर लिया। फिर उसके बाद अगली मेरी वांट निकल कर आई कि मुझे दुबई जाना है, यानी कि यूएई जाना है, मेरे को वहां जाकर घूमना है। आप क्या देख पा रहे हो, जैसे जैसे हमारी एक वांट पूरी हो रही है, हमारी दूसरी वांट जनरेट हो रही है, ठीक है। बचपन में भी यही होता था, हम मम्मी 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 बस इस बार इस बार मेरे को ना ये साइकिल दिला दो पक्का, पूरी जिंदगी में कुछ नहीं मांगूंगा आपसे, पूरी जिंदगी में कुछ नहीं मांगने वाला आपसे, ऐसा हम लोग बोलते हैं या फिर नहीं बोलते? बिल्कुल बोलते हैं। और उसके बाद क्या होता है, जैसे ही घर वालों ने साइकिल दिलाई, दो साल साइकिल चलाई नहीं, उसके बाद फिर से बोला नहीं दिला दो, फिर बड़े हुए मम्मी स्कूटी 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 दिलवा दी, चार साल बाद फिर बोला बाइक दिलवा दो। ऐसा आपकी लाइफ में फेजेस आएंगे, आपका कभी मन नहीं भरेगा, ये दिलवा दो पक्का, कुछ नहीं मांगूंगा जिंदगी भर, कुछ भी नहीं मांगूंगा। फिर उसके बाद तीन चार दिन बाद, पांच दिन बाद, महीने भर बाद आप दोबारा से कोई चीज मांग लेते हो। इससे पता है क्या पता लगता है कि human wants can never be satisfied. आप एक वांट को सेटिस्फाई करोगे, जैसे वो वांट सेटिस्फाई हुई, दूसरी वांट अपने आप क्रिएट हो जाएगी, आप उसके पीछे भागने लगोगे। यहां से एक फिनोमेना निकल कर आया क्या, human wants are unlimited, human wants are unlimited. दूसरा क्या, बट ह्यूमन वांट्स को पूरा करने के लिए बेटा अगर हम घर वालों के आगे इतनी वांट रखेंगे, मैं हर जगह घूमने की सोचूंगा, मेरे को पैसा भी तो चाहिए होगा। तो मेरे पास इंडिया टूर का पैसा था, ठीक है, मेरे पास यूरोप टूर का पैसा था, ठीक है, जैसे ही दुबई जाने का नंबर आया, मेरे पास पैसा ही नहीं है बच्चों, मनी ही नहीं है मेरे पास। अब क्या हुआ, क्या हुआ, मेरी जो रिसोर्सेज थे वो शॉर्ट हो गए, स्कार्स हो गए, जो मेरे रिसोर्सेज थे वो क्या हो गए, शॉर्ट। तो एक प्रॉब्लम है हमारे साथ क्या, कि जो हमारी वांट्स हैं, हमारे साथ नहीं सबके साथ, पूरी दुनिया के साथ, जो हमारी वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है, ठीक है। हमें ये भी चाहिए, हमें वो भी चाहिए, इस समय इतना ये वो, बट वो मिलेगा कैसे, कुछ रिसोर्सेज से मिलेगा, कुछ जरियों से मिलेगा। अगर मुझे पूरी दुनिया घूमनी है तो पैसे होने चाहिए। तो मेरी दुनिया घूमने का मन तो है लेकिन पैसा नहीं है, रिसोर्सेज आर स्केर्स। बात आई समझ में नहीं आई? हमने घर वालों से बोल दिया कि मुझे ये भी चाहिए, स्कूटी चाहिए, आईफोन चाहिए, बाइक चाहिए, घर चाहिए, ठीक है। उसके बाद घर वाले बोलते हैं बेटा दिलवाने का तो मन हमारा भी है लेकिन रिसोर्सेज नहीं है, पैसा नहीं है। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? कभी कभी आप कैसी सिचुएशन देखते हो, कभी कभी ऐसी सिचुएशन देखते हो कि सपोज करो आप शोरूम में गए गाड़ी लेने के लिए, आपके पास बजट में है दस लाख रुपए, क्लियर है नहीं क्लियर है। आप जैसी शोरूम में गए, आपको बच्चों नेक्सॉन भी पसंद आ गई, आपको ह्युंडई की आ, वो भी पसंद आ गई, वेन्यू भी पसंद आ गई। अब आप कह रहे हो यार दोनों गाड़ी अच्छी लग रही हैं, तो आपकी अंदर ही अंदर ये इच्छा आ रही होगी यार दोनों ले लेता हूँ, दोनों, काश दोनों होती, काश दोनों होती।
But here the problem is कि दोनों गाड़ियों को खरीदने के लिए चाहिए रिसोर्सेज, यानी कि मनी, पैसा। आपके पास पैसा तो लिमिटेड ही है, आपके पास रिसोर्सेज तो लिमिटेड है, यानी कि आपकी वांट्स के अकॉर्डिंग आपके रिसोर्सेज कम पड़ गए, शॉर्ट हो गए, ठीक है। इसे बोलते हैं स्कारसिटी। इसे क्या बोलते हैं? स्कारसिटी। तो हमारे resources are scarce, resources are limited, but हमारी जो वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है। तो हमारी वांट्स है बच्चों वो क्या है? अनलिमिटेड है। आइए देखो, बस इसी को बोलते हैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम, इसी को बोलते हैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम। इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। अब दस लाख रुपए हैं, पैसा इतना ही है, मन तो कर रहा है दोनों ले लूं। अब क्योंकि एक ही आ सकता है, एक ही आ सकती है, कौन सी लूं बच्चों, कौन सी लूं, जल्दी बताओ कौन सी लेनी चाहिए। तो मेरे को ना एक गाड़ी कैंसिल करके एक गाड़ी सेलेक्ट करनी पड़ेगी। बेसिकली मेरे को चॉइस करना पड़ेगा, क्योंकि रिसोर्सेज स्कार्स थे, मेरी वांट्स अनलिमिटेड थी। इनका पता है इंपैक्ट क्या निकला, आउटकम क्या निकला? चॉइसेस। मुझे चॉइस करना पड़ेगा, चॉइस चूज करना पड़ेगा, ये या ये, ये या फिर ये। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? हमेशा अगर बच्चों मेरे पास पैसा कम है कि मैं या तो इंडिया टूर कर सकता हूँ या यूरोप जा सकता हूँ या दुबई जा सकता हूँ, बात आई समझ में? पैसा इतना ही है, खाली एक जगह जा सकता हूँ, तो मैं क्या करूंगा, चॉइस करूंगा कि कहाँ जाना चाहिए। बात आई समझ में, किधर हमें जाना चाहिए। घर वालों ने बोला दस हजार रुपए का बजट है बेटा, अभी दस हजार रुपए में तेरे को फोन लेना है, फोन ले ले, तेरे को, अ, साइकिल चाहिए, साइकिल ले ले, do whatever you want to do. आपके आगे बचपन में भी क्या आ गई, चॉइस आ गई, प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। आपको पता है कि आपकी मन तो दो दो तीन तीन चीजों को लेने का है, घर वालों ने बोला एक ही दिलवाएंगे, क्या करना पड़ेगा, प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। सो आप बचपन से इन प्रॉब्लम्स को देखते हुए आ रहे हो। आपका मन करता था ये भी कर लें, ये भी कर लें, ये भी कर लें, but due to the shortage of resources आप वो सारी चीजें अचीव नहीं कर पाते, अपनी वांट्स को पूरी तरह सेटिस्फाई नहीं कर पाते। रिसोर्सेज का मतलब यहाँ पर हमेशा पैसा नहीं होगा, रिसोर्सेज का मतलब यहाँ पर टाइम भी हो सकता है। मान के चलो आपके पास पैसा बहुत सारा है, आपके पास दिन एक है, अब एक ही दिन में आप कहीं घूमने जाना चाहते हो, होता है नहीं होता कभी कभार। अभी आप बेटा थोड़े बड़े हो गए, जब आप जॉब पे जाओगे तब आप इस प्रॉब्लम को फेस करोगे। आपके पास पैसा इतना है कि आप जाकर लाख दो लाख रुपए खर्च कराओगे, पूरा इंडिया जाकर घुमाओगे, घूम सकते हो, but the problem is Saturday Sunday के अलावा छुट्टियां ही नहीं मिलेंगी आपको। अब आप दो दिन के अंदर पूरा इंडिया तो नहीं घूम सकते ना, घूमने के लिए इतनी सारी बकेट लिस्ट आपको अचीव करने के लिए मात्र दो दिन, वहां पे भी रिसोर्सेज लिमिटेड है क्योंकि पूरा इंडिया घूमने के लिए तीन महीने चाहिए, दिन आपके पास दो दिन है, कैसे घूमोगे? Because the resources limited, you have to choose कि अब आप इंडिया में मैं ऐसी कौन सी जगह जाऊं जहां पर मैं दो दिन के अंदर घूमकर आ सकता हूं और मेरे को बहुत ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिले। तो इसी को बोलते हैं बच्चों क्या, प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। तो क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज स्कार्स हैं, हमारी वांट्स अनलिमिटेड है, इसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होती है, प्रॉब्लम ऑफ चॉइस, और वही होती है इकोनॉमिक प्रॉब्लम। ठीक है, अब ऐसे केस में इंसान पता है क्या करेगा, ऐसे केस में उस पर्टिकुलर चीज को चूज करेगा जिसे लेकर उसे सबसे ज्यादा मजा आएगा। तो अगर मेरे पास घूमने के लिए पैसा कम है और मुझे घूमने जाना, तो मैं ऐसी जगह घूमने जाऊंगा जहां पर मेरे को सबसे ज्यादा मजा आएगा।
क्लियर है? घर वालों ने चॉइसेस रखी तो मैं ऐसी जो चीज़ लूंगा जिसमें मेरे को सबसे ज़्यादा वांट सेटिस्फेक्शन मिलेगा, ठीक है। तो उस टाइम पे कस्टमर सबसे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन की तरफ जाता है। तो प्रॉब्लम ऑफ चॉइस, इसमें क्या होता है, satisfaction of unlimited wants. Problem of choice क्यों आई? क्योंकि हमें we have to satisfy our unlimited wants, वो भी कैसे, अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से, जिसके भी ऑल्टरनेटिव यूजेस हैं, जिसके भी बच्चों ऑल्टरनेटिव यूजेस हैं। इकोनॉमी पे लेवल पे एग्जांपल दूं जाकर, जैसे कंट्री के लेवल पर एग्जांपल दूं, कंट्री के आगे क्या प्रॉब्लम है? कंट्री के आगे प्रॉब्लम ये है कि उसे पता है जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज है, for example crude oil, petroleum, petroleum limited है, the resources are scarce, but उसकी डिमांड अनलिमिटेड है, जिंदगी भर तक रहेगी, अनलिमिटेड है। ये प्रॉब्लम ऑफ ये प्रॉब्लम है गवर्नमेंट के आगे, ठीक है। पहली प्रॉब्लम तो ये है कि अब इसको स्कार्सिटी को किस तरह से मैनेज करा जाए, ठीक है, ताकि हम लोग पेट्रोल का एकदम ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर सकें। दूसरी चीज गवर्नमेंट के आगे प्रॉब्लम ये भी है ऑल्टरनेटिव यूजेस। गवर्नमेंट के आगे प्रॉब्लम ये तो है कि हम हमें पेट्रोल किस तरह से यूज करें, दूसरी प्रॉब्लम ये है कहाँ कहाँ यूज करें। तो how the product, how the resources should be use, पहली प्रॉब्लम, और where the resources should be use दूसरी प्रॉब्लम। तो ऑल्टरनेटिव यूजेस भी हैं कि हमें खाली एरोप्लेन्स के लिए पेट्रोलियम यूज करना चाहिए, या वॉरफेयर आइटम्स के लिए एरोप्लेन यूज करना चाहिए, या फिर डोमेस्टिक पर्पस यानी कि बेसिकली डोमेस्टिक गाड़ियों में भी करना चाहिए, कमर्शियल व्हीकल्स में करना चाहिए, किस जगह पे करना चाहिए, ये भी गवर्नमेंट के आगे प्रॉब्लम है। और किस सेक्टर में सबसे ज्यादा पेट्रोलियम रखना चाहिए। अभी government is trying to taking the, trying to take the initiative of electric vehicles. सबसे पहले वो डोमेस्टिक जो हमारी लाइफ है, हमारी पर्सनल लाइफ के अंदर वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर आना चाह रही है, ताकि उस सेक्टर से पेट्रोलियम का जो वो हो सके वो कम हो सके, कंजम्पशन कम हो सके। उसके बाद धीरे धीरे करके वो कमर्शियल व्हीकल्स पे जाएगी, ठीक है, धीरे धीरे करके फिर आगे भी उस चीज़ को देखेगी। तो basically government is taking the initiative. तो रीजंस क्या होते हैं? पहला होता है क्योंकि रिसोर्सेज स्कार्स हैं, दूसरा क्या है वांट्स अनलिमिटेड है, तीसरा क्या है क्योंकि रिसोर्सेज स्कार्स तो ही कम है लेकिन उस रिसोर्सेज के भी बहुत सारे यूजेस हैं, तो हमें चेक करना उस कम यूजेस को। पहली बात तो यूजेस कम, यूजेस जो उसके रिसोर्सेज स्कार्स हैं उसको भाई ठीक तरह से यूज करना, फिर किधर यूज करना ये भी एक प्रॉब्लम है। तो ये क्या है, टोटल मिला के इकोनॉमिक प्रॉब्लम हमारी बन गई, जिसमें हमारी अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई करना पड़ता है लिमिटेड रिसोर्सेज के थ्रू, जिसके भी ऑल्टरनेटिव यूजेस है बच्चों। प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है बच्चों। अब अब हमने देखो बच्चों क्या पढ़ा, हमने इकोनॉमी पढ़ ली, बात है समझ में, इकोनॉमी हम लोगों ने पढ़ ली, क्लियर है नहीं क्लियर है। हम लोगों ने आ, क्या बोलते हैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम को पढ़ लिया, इकोनॉमी पढ़ ली, इकोनॉमिक प्रॉब्लम को पढ़ लिया, स्कार्सिटी को समझ लिया। और एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हमारे आगे निकल कर आई इकोनॉमिक प्रॉब्लम स्कार्सिटी की वजह से। अब इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो सब्जेक्ट बनाया गया कि हम अपनी इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें, इसके लिए कोई एक सब्जेक्ट बनाया गया जिसे बोलते हैं इकोनॉमिक्स। क्या बोलते हैं? इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स क्या सोशल साइंस है। Why it is a social science? Because it deals with the public. जब भी आप इकोनॉमिक्स की बात करोगे आम जनता से आप बात करोगे, सोसाइटी का आपको डील करना पड़ेगा, तो इस वजह से सोशल साइंस है जो पढ़ाती है how society makes choices. Society choice कैसे करती है, क्योंकि सबको पता है ना wants are unlimited and the resources are limited. तो चॉइस कैसे करेगी about how to use scarce resources to satisfy their unlimited wants.
and how those choices impact the production and consumption of goods and services in a society. हम डिमांड देखते हैं, हम सप्लाई पढ़ते हैं, ठीक है। हम क्यों पढ़ते हैं डिमांड भाई, किस चीज की क्यों इंक्रीज होगी, हम डिमांड के ऊपर इतनी मेहनत क्यों करते हैं? हम रीजन है डिमांड के ऊपर मेहनत करने का क्योंकि हम सोसाइटी को एनालाइज कर रहे हैं, हम सोसाइटी को देख रहे हैं। हमें पता है सोसाइटी के पास रिसोर्सेज लिमिटेड हैं। जैसे ही मार्केट के अंदर एक प्रोडक्ट निकल कर आता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल ठंडों में ठंड के कपड़े पहने जाते हैं, यानी कि ठंड जो विंटर क्लोथ्स होते हैं उनकी डिमांड बढ़ जाती है, वार्म वार्म क्लोथ्स की डिमांड बढ़ जाती है। गर्मियों में कॉटन क्लोथ्स की डिमांड बढ़ जाती है। क्यों? हमें पता है because the resources are limited. Customer ठंडों में उसी जगह पर पैसा डालेगा जिस जगह पर उसको फायदा मिलेगा, और फायदा कैसे मिलेगा? गर्म कपड़े खरीद के ही मिलेगा। बात आई समझ में नहीं? इस वजह से यहीं से डिमांड के कॉन्सेप्ट आए, यहीं से सप्लाई के कॉन्सेप्ट आए। सप्लाई का कॉन्सेप्ट भी एग्जैक्टली यही चीज बोलता है कि भाई जिस चीज की डिमांड है उसी चीज को सप्लाई करो ना। बात आई समझ में? यहाँ फिर नहीं आई। सिंपल सी बात, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। तो बच्चों जो चॉइसेस लेते हैं ना, वो चॉइसेस डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं इकोनॉमी के प्रोडक्शन और कंजम्पशन पर। प्रोडक्शन और कंजम्पशन पर प्रोड्यूसर बोलेगा, सॉरी जो कंज्यूमर होगा वो बोलेगा मेरे पास ये पैसा है, मुझे इस समय सबसे ज्यादा चीजें, इतनी ठंड हो रही है तो सबसे ज्यादा चीजें जो मेरे को सेटिस्फाई करने वाली हैं वो गर्म कपड़े सेटिस्फाई करेंगे। डिमांड ऑटोमेटिकली किस चीज की बढ़ेगी? उनकी चॉइस क्या है? गर्म कपड़े। डिमांड किस चीज की बढ़ेगी? गर्म कपड़ों की। क्लियर है नहीं क्लियर है? डिमांड जब गर्म कपड़ों की बढ़ेगी, कंजम्पशन गर्म कपड़ों का बढ़ेगा, प्रोडक्शन भी फिर किसका बढ़ेगा? गर्म कपड़ों का बढ़ेगा। That's how economy works. और ये सब चीजें कहाँ से स्टार्ट होती हैं? प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। जो चॉइस करोगे वही डिमांड भागेगा, जहां डिमांड भागेगा वहीं सप्लाई भागेगा। That's how the economy work. ठीक है, तो इन्हीं सारी चीजों को कि चॉइस कैसे करनी है, कौन बताता है? इकोनॉमिक्स बताता है। तो इकोनॉमिक्स से यही एक कॉन्सेप्ट होता है। इसी वजह से आप इकोनॉमिक्स के अंदर डिमांड पढ़ते हो, इकोनॉमिक्स के अंदर सप्लाई पढ़ते हो। तो डिमांड जब भी आप पढ़ोगे वो कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से पढ़ोगे, सप्लाई जब भी पढ़ोगे प्रोड्यूसर के पर्सपेक्टिव से पढ़ोगे। कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से कंजम्पशन होता है, प्रोड्यूसर के पर्सपेक्टिव से प्रोडक्शन होता है। ये सारी चीजें पढ़ोगे आप इकोनॉमिक्स के अंदर आगे चल के। अब दो तरीके की इकोनॉमिक्स होती है, positive economics and normative economics. What do you mean by the positive economics? Positive economics deal with what are the economic problems and how they are actually solved. मतलब it is dealing with the truth. Truth मतलब जो चीजें एक्चुअल में हैं, द स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट, जो चेक चेक करा जा सकता है। जैसे एक एग्जांपल मैं तुम्हें देता हूं, अभी दिल्ली गवर्नमेंट के जो सीएम है अरविंद केजरीवाल, उन लोगों ने ये बोला कि दिल्ली गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव ले लिया, यानी कि उसने प्रोसेस स्टार्ट कर लिया जो दिल्ली जो दिल्ली के अंदर कूड़े के पहाड़ है उनको साफ करने का। बातें समझ में नहीं आई, यानी कि दिल्ली गवर्नमेंट ने उनको साफ करने की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, वो स्टार्ट कर दिया है, काम चालू हो चुका है। ठीक है, तो वो स्टेटमेंट क्या दे रहे हैं, वो स्टेटमेंट क्या दे रहे हैं, दिल्ली में कूड़े के पहाड़ हैं, उनको साफ करवाया जा रहा है। तो इधर क्या स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट है, एक फैक्ट वो दे रहे हैं। फैक्ट का मतलब हम क्या उस चीज को चेक कर सकते हैं? तो पहला स्टेटमेंट दिया दिल्ली में कूड़े के पहाड़ हैं, क्या हम चेक कर सकते हैं? हाँ चेक कर सकते हैं जाकर, है या फिर नहीं है। क्या उनको साफ सफाई करवाई जा रही है, क्या वहां पर काम चल रहा है? हाँ, हम इस चीज को भी जाकर चेक कर सकते हैं। क्लियर है? जैसे इंडिया के अंदर महंगाई बहुत बढ़ रही है, ठीक है, again a statement of fact, महंगाई बढ़ रही है या फिर नहीं बढ़ रही, आप इस चीज को चेक कर सकते हो। बात आई समझ में? इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है, लोग बेरोजगार हैं, हैं या फिर नहीं, आप इस चीज को चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर बोला जाता है कि जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, और वो किस तरह से सॉल्व करे गए। क्लियर है? Both are the statement of fact, आप इनको चेक कर सकते हो। तो according to the Robbins, Robbins ही क्या बोलते हैं, economics is not concern with the moral और एथिकल क्वेश्चंस। इकोनॉमिक्स कभी भी आपको ये नहीं बताएगा कि ये ठीक है या ये गलत है। इकोनॉमिक्स पता है आपको क्या बताएगा? इकोनॉमिक्स एनालाइज करेगा चीजों को as they are and has no right to give judgement. Economics कभी भी ये नहीं बोलेगा अनएम्प्लॉयमेंट इज गुड और अनएम्प्लॉयमेंट इज बैड। इकोनॉमिक्स कभी भी ये नहीं बोलेगा इन्फ्लेशन इज गुड और इन्फ्लेशन इज बैड। इकोनॉमिक्स हमेशा बोलेगा there is unemployment in India, there is inflation in India. Economics बस ये बताएगा। इकोनॉमिक्स चीजों को एनालाइज करेगा और वो बताएगा वो जैसी है, बस वो जजमेंट नहीं प्रोवाइड करवाता। और इसी को बोलते हैं positive economics. Positive economy problem को दिखाती है कि ये प्रॉब्लम है, दीज आर द प्रॉब्लम्स। वो कभी भी ये नहीं बोलेगी ये प्रॉब्लम ठीक है गलत है, इन्हें सॉल्व कैसे करना चाहिए, कभी नहीं। वो बस रिफ्लेक्ट करता है दीज आर द प्रॉब्लम। जैसे मैं आप लोगों से बोलूं कि यू आर इंटेलिजेंट या यू आर अ डफर, मैं ये बोलता हूं, ठीक है, तो मैं क्या स्टेटमेंट, स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट दे रहा हूं। If you are intelligent I can check, if you are duffer I can check, simple. आप जो हो मैं वो बता रहा हूं। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? दूसरी साइड अगर मैं पॉजिटिव इकोनॉमिक्स, नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स की तरफ देखूं, नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स दूसरा वो देती है। नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स बोलती है कि ठीक है, हमें समझ में आ गया प्रॉब्लम्स क्या है। नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स आ गई बेटा ज्ञान देने, जजमेंट देने। वो बोलेगी हम प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, व्हाट आउट टू बी और how the economic problem should be solve. Cancer is injurious to health, sorry cigarette, cigarette is injurious to health because it causes cancer, it is a statement of fact. सही है गलत है पी के देख लो, बात ही समझ में आप फिर नहीं आई। स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट चेक कर सकते हो, सही बोल रहा है गलत बोल रहा है, पी के देख लो, पता चल जाएगा। तो cigarette is injurious to health is a statement of fact, बात ही समझ में, वो इंजूरियस टू हेल्थ है, बस इतना बता रहा है, कोई अभी भी ये नहीं बता रहा सही है या गलत है, इंजूरियस टू हेल्थ सही है या गलत है। क्लियर है नहीं क्लियर है? On the other side, on the other side अगर ये चीज बोलेगा कि सिगरेट शुड बी बैन या सिगरेट शुड बी अवॉइडेड, ठीक है, तो यहाँ पर एक ज्ञान दिया, यहाँ पर इसने बोला it should be banned, it should be avoided. क्यों बोल रहा है? क्योंकि उसे पता है गलत है, तो यहाँ पर एक जजमेंट दिया। क्लियर है? तो पॉजिटिव इकोनॉमिक्स कोई वैल्यू जजमेंट नहीं देता। क्लियर है? ये वेरीफाई करा जा सकता है एक्चुअल डेटा के साथ, क्योंकि ये फैक्ट है, क्योंकि ये क्या है, फैक्ट है। बट ये क्या देता है, वैल्यू जजमेंट देता है, वैल्यू जजमेंट देता है। It is suggestive in nature, ये नेचर में सजेशन देता है, सजेशन देता है, cigarette should be banned, suggestion दे रहा है। क्यों? ऊपर वाले ने तो बोला cigarette is injurious to health, ऐसा करके बोला, drinking is injurious to health, मतलब basically alcohol is injurious to health. ऊपर वाला तो बता रहा है ये ना तबीयत खराब कर देगा, बात ही समझ में नहीं आई, सबको पता है, हर पीने वाले को पता है जो भी हम कर रहे हैं वो हमारी सेहत के लिए गलत है, फैक्ट तो सबको पता ही है ना। बट क्या उस चीज को मानना है कि ये ठीक है या गलत है, ये दो अलग अलग चीज है, बात ही समझ में। तो ये बताएगा क्या प्रॉब्लम है, ये बताएगा किस तरह से सॉल्व करना चाहिए, तो ये सच्चाई बताएगा, ये उस पर सजेशन देगा। बात ही समझ में नहीं आई। Example, prices in Indian economy is constantly rising, ये बोलेगा India should take step to control rice price, यानी कि यहाँ पर प्रॉब्लम बताई, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ज्ञान दे दिया। It's okay, कोई प्रॉब्लम इसके अंदर? ओके। तो अब जो बच्चों हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है difference between positive and normative economics. पढ़ के आ रहे हैं, मतलब पता है, positive economics means what is, what is and what are the problems and how those problems are actually solved. तो this talks about the reality, ठीक है, जो कि रियल में है। और अगर ये फैक्ट है तो आप इसको जाके चेक कर सकते हो कि ये एक्चुअल में है भी या नहीं है, ठीक है। But it deals with what ought to be, भैया क्या होना चाहिए और किस तरीके से इकोनॉमिक प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए। तो it is kind of a, ये एक सच्चाई बता रहा है और ये एक सजेशन दे रहा है, ठीक है। क्योंकि ये एक फैक्ट है तो ये वेरीफाई हो सकता है, क्योंकि एक सजेशन है तो ये वेरीफाई नहीं हो सकता है, ठीक है। पर्पस क्या है? It aims to make real description. ये क्या बताता है बच्चों? रियल डिस्क्रिप्शन बताता है, मैंने बताया था ना, सच्चाई बताता है। और ये it determine the ideals, it ये बात करता है बेटा सजेशन की क्या करना चाहिए, क्या करना ठीक है, ये ठीक है, ये गलत है, ये आइडियल्स के बारे में बात करता है, ठीक है। Suggestive, it is suggestive, it is not suggestive in nature. जो सच्चाई बताएगा वो कभी सजेस्टिव नेचर में नहीं होगा, और जो बेटा ज्ञान दे रहा है वो तो ऑलरेडी सजेस्टिव इन नेचर है। वैल्यू जजमेंट, ये कोई वैल्यू जजमेंट नहीं दे रहा, यहाँ पर वैल्यू जजमेंट दी जा रही है, मतलब ये सही गलत बता रहे हैं। तो बेसिकली पहले बताएंगे cigarette is not good for health, cigarette छोड़ दो, सिगरेट खराब चीज़ है। फिर उसके बाद बोलेंगे कि सिगरेट बंद करने के लिए कुछ स्टेप लेने चाहिए, बात आई समझ में। बट ये सच्चाई बताएंगे, ये बोलेंगे आपको कि cigarette is injurious to health, it causes cancer. अब कैंसर गलत है, ठीक है, हम नहीं बता रहे, इंजूरियस टू हेल्थ हम नहीं बता रहे कि ये ठीक है या गलत है, बात आई समझ में आप नहीं आई, इट इज फैक्ट। और ये बताएंगे कि नहीं यार सिगरेट पीना गलत है और क्या बोलते हैं, government should take action against it. So अगर हम इकोनॉमिक एग्जाम्पल की बात करें तो इंडियन इकोनॉमी में प्राइस कॉन्स्टेंटली राइज हो रहा है, इन्होंने सच्चाई बता दी। ऑन द अदर साइड क्या बोलेंगे, स्टेप्स लेने चाहिए, वैल्यू जजमेंट दे दिया। यहाँ पर इनइक्वालिटीज ऑफ इनकम है, यानी कि कोई बहुत ज्यादा कमा रहा है, कोई बहुत कम कमा रहा है, किसी काम की वैल्यू इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा है और किसी काम की वैल्यू इंडिया के अंदर बहुत कम है। So distribution of income unequal है। तो ये क्या बोल रहा है, सच्चाई के बारे में बता रहा है, लेकिन ये क्या बोल रहा है, एक बोल रहा है नहीं नहीं, government should take steps, government to take steps to solve this problem, ठीक है। तो यहाँ पर वैल्यू जजमेंट दी जा रही है, यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा। नेक्स्ट देखते हैं micro and macro economics, and it is very very important for your exam perspective, very very important. Difference के डिफरेंस टीचर्स काफी पूछते हैं माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स में, तो बच्चों ये तो बिल्कुल आप एज इट इज करके ले जाना, क्लियर है, काफी ज्यादा आता है। समझो मैं क्या बता रहा हूँ, देखो इस चीज को समझो। For example it is an economy, ये बच्चों एक इकोनॉमी है, ठीक है। इस इकोनॉमी के अंदर बहुत सारे सेक्टर्स हैं, यानी कि बहुत सारे छोटे छोटे सेक्टर्स हैं, लोग हैं। तो बेसिकली एक ओवरऑल जो इकोनॉमी बन के तैयार होती है वो कुछ इंडिविजुअल से बन के तैयार होती है। जैसे हम बात करेंगे all the industries, all the industries in an economy, तो all the industries in an economy का मतलब क्या है कि एक एक इंडस्ट्रीज से मिलकर सारी इंडस्ट्री इकट्ठी हुई होंगी, तब हमने बोला होगा कि all the industries in an economy. बात आई समझ में। एक एक हाउस होल्ड बन के तैयार हुए होंगे तब हमारे पास आया होगा कि household sector of an economy. एक एक इंडिविजुअल बन के हमने तैयार करा होगा तब हमारे पास आया होगा कि overall population of an economy. तो एक इंडिविजुअल्स, एक एक इंडिविजुअल जब आपस में मिलता है, एग्रीगेट होता है, ठीक है, तब उसके बाद बनता है ओवरऑल। बात आई समझ में यहाँ पर नहीं आई। तो जहां पर इकोनॉमिक्स, जहां पर इकोनॉमिक्स बच्चों एक एक सिंगल इंडिविजुअल के बारे में बात करेगा, इंडिविजुअल के बारे में बात करेगा, उसे बोलेंगे Microeconomics। क्या बोलेंगे? Microeconomics. और जहां पर वो पूरे के पूरे एग्रीगेट के बारे में बात करेगा, पूरे के पूरे एग्रीगेट के बारे में बात करेगा, उसको बोलेंगे बच्चों हम लोग मैक्रो। एग्जाम्पल, अगर मैं एक इंडस्ट्री के बारे में बात करता हूं तो वो मेरा हो गया, आ, एक सेकेंड स्पेलिंग ठीक कर देता हूं, ओके। तो अगर हम लोग बच्चों एक इंडस्ट्री के बारे में बात करेंगे तो वो Microeconomics, एक इंडिविजुअल के बारे में बात करेंगे Microeconomics, एक सिंगल हाउस होल्ड के बारे में बात करेंगे microeconomics. And on the other side अगर मैं पूरे एग्रीगेट के बारे में बात करूं तो all the industries in an economy macro economics की पढ़ाई।
Aggregate demand macro economics, individual demand micro economics. तो जहां पर भी इंडिविजुअल के बारे में बात करूंगा वो माइक्रो इकोनॉमिक्स, और जहां पर भी इंडिविजुअल को मिला मिलाकर एक पूरा एग्रीगेट बना दूंगा, पूरा समअप कर दूंगा, वो बन जाएगा मेरा macro economics. I think it should be clear to you now. तो मीनिंग देखते हैं एक बार। सो मीनिंग क्या है? Micro economics is a part of economic theory, okay, which studies the behaviour of an individual. ये एक इकोनॉमी के इंडिविजुअल यूनिट के बारे में बात करता है, ठीक है। On the other side macro economics is part of the economic theory which studies the behaviour of the aggregate of the economy as a whole. वो पूरी इकोनॉमी के बारे में बात करता है। अगर हम यहाँ पे खाली एक इंडस्ट्री के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर सारी इंडस्ट्रीज के बारे में बात करेगा। टूल्स क्या होते हैं इसके? डिमांड और सप्लाई। ये बेसिकली इंडिविजुअल डिमांड और इंडिविजुअल सप्लाई। और यहाँ पर क्या होते हैं? एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई। ये टूल्स होते हैं इसके। इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है? Determine price of of a commodity. आप देख रहे हो ना, इंडिविजुअल कमोडिटी के बारे में बात कर रहा हूँ और द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। तो बेसिकली यहाँ पर एक ऐसे इंडिविजुअल के बारे में बात करेगा who is going to enter into a production sector. तो उसके लिए बताएगा कि भाई उसके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, यानी कि उसके लिए क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है अपने प्रोडक्शन के फैक्टर्स कलेक्ट करने में, उसको एक कमोडिटी का प्राइस कितना रखना चाहिए। तो बेसिकली ये जो पर्सपेक्टिव रखेगा वो एक, एक इंडिविजुअल प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से रखेगा। तो इट एम्स टू, अगर यहाँ पर देखें, it aims to determine the income and employment level of the economy. ये पूरे ऑल, अगर हम इंडिया का एग्जांपल लें तो पूरे इंडिया की इनकम और एम्प्लॉयमेंट थ्योरी के बारे में देखेगा। जैसे हम लोग कहते हैं कि इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा है, तो बेसिकली हम लोग बात कर रहे हैं मैक्रो इकोनॉमिक थ्योरी की, क्योंकि हम पूरी इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, ठीक है। इंडिया के अंदर per capita income, per capita income मतलब बेटा पर कैपिटा इनकम है तो एक इंडिविजुअल का, लेकिन हम लोग बात एक नेशनल लेवल पर कर रहे हैं, तो वो भी एक मैक्रो इकोनॉमिक थ्योरी है कि हम इनकम के बारे में, नेशनल इनकम के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। Degree of aggregation, it involves limited degree of aggregation. मतलब बेसिकली जो यहाँ पे हम कलेक्शन करते हैं, चीजों को इकट्ठा करते हैं, वो लिमिटेड रहता है, दो तीन चार पांच तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पर हाईएस्ट डिग्री, यानी कि अगर हम इंडस्ट्री की बात करेंगे तो मैक्रो इकोनॉमिक्स में सारी इंडस्ट्रीज ही आनी चाहिए, एक दो नहीं सारी इंडस्ट्रीज ही आनी चाहिए। एक अदर नेम क्या है, इसको हम लोग प्राइस थ्योरी बोलते हैं, because it is related with the price of a commodity. And इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट थ्योरी, क्योंकि ये किस पर अपना फोकस करता है, इनकम और एम्प्लॉयमेंट पर। Example, individual income, individual output, national income, national output. I guess it is clear to you now. Main जो इसमें पॉइंट याद रखने वाला है कि माइक्रो इकोनॉमिक्स इंडिविजुअल्स के बारे में बात करेगा, इंडिविजुअल बिहेवियर के बारे में बात करेगा इकोनॉमी के अंदर, और उसी साइड मैक्रो इकोनॉमिक्स पूरे एग्रीगेट के बारे में बात करेगा इकोनॉमी के अंदर। ओके, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, what are the central problems of an economy. So there are the three central problems of an economy. तीन सेंट्रल प्रॉब्लम्स होती हैं इकोनॉमी की। पहली सेंट्रल प्रॉब्लम होती है what to produce, what to produce. Second होती है how to produce, how to produce. Third होती है for whom to produce, for whom to produce.
अगर इसका एग्जाम्पल लेके चलें तो बच्चों एक बात बताओ मेरे को छोटी सी, मान के चलो आज मैं एक फैक्ट्री सेटअप कर रहा हूं अपनी, ठीक है, I want to setup a factory जिसके अंदर मैं बनाना चाहूंगा क्लोथ, एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, जिसके अंदर बच्चों मैं क्लोथ बनाना का चाहता हूँ, या फिर मुझे पता ही नहीं है, I want to setup a factory, बस अभी इतना समझो कि I want to setup a factory. यार सबसे पहली प्रॉब्लम, जो फर्स्ट प्रॉब्लम मेरे आगे वो यही रहेगी कि क्या बनाऊं, what to produce, क्या बनाना चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट मुझे बनाना चाहिए, इस समय इकोनॉमी को किस प्रोडक्ट की ज्यादा जरूरत है। सबसे पहली प्रॉब्लम ये रहने वाली है, हाँ या ना। कभी कभार आप लोगों ने अपने रिलेटिव में या अपने घर के अंदर देखा होगा, या आप लोगों ने बच्चों खुद भी ये चीज देखा होगा कि आप अपने करियर को लेकर परेशान रहते हो कि ट्वेल्थ के बाद क्या करेंगे, ठीक है, और ट्वेल्थ तक आते आते आप थोड़े और कंफ्यूज हो जाओगे, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो बेसिकली वो भी एक प्रोडक्शन है, क्योंकि आप लोग जो भी कुछ काम करोगे वो अल्टीमेटली नेशन को ही रिप्रेजेंट करने वाला है। आप अगर मान के चलो सीए बनते हो तो आप नेशन की एक फाइनेंशियल पावर जो है, फाइनेंशियल मैन पावर जो है, आप उसके अंदर कंट्रीब्यूट करोगे तो कहीं ना कहीं आप नेशन के लिए प्रोड्यूस करोगे। आप मैनेजमेंट की पढ़ाई के लिए जाते हो, बीबीए एमबीए बीकॉम एमबीए के लिए जाते हो, तो आप मैनेजमेंट जो हमारा नेशन है उसके जो मैनेजमेंट की पावर है आप उसके अंदर कंट्रीब्यूट करने वाले हो। सो आफ्टर ट्वेल्थ आप कोई भी करियर चूज करोगे, उस करियर के बाद जब भी आप पैसा कमाना स्टार्ट करोगे तो anyhow you will be contributing to our nation, to our economy, ठीक है। आप किसी भी तरीके से प्रोडक्शन करोगे तो सबसे पहले आपके आगे यही जो पॉइंट आएगा, क्या करूं। तो ऐसे ही एक प्रोड्यूसर के आगे जो एक्चुअल में प्रोडक्शन करने जा रहा है, फैक्ट्री सेटअप करने जा रहा है, उसके आगे भी ये प्रॉब्लम है कि सबसे पहली प्रॉब्लम है what to produce, भैया बनाऊं तो बनाऊं क्या। तो वो चेक करेगा कि इकोनॉमी के अंदर किस चीज की जरूरत है, what to produce. पहला क्वेश्चन मेरे आगे ये था व्हाट टू प्रोड्यूस, बात आई समझ में, क्लियर है। अच्छा, पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया। मैंने जैसे तैसे डिसाइड कर लिया कि क्योंकि हमारे देश की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है और अब धीरे धीरे करके क्योंकि इकोनॉमी डेवलप भी हो रही है तो लोगों की डिस्पोजेबल इनकम की कैपेसिटी बढ़ रही है, तो इस केस में मैं कह सकता हूं कि मैं लाइफस्टाइल प्रोडक्ट के ऊपर जा सकता हूं, यानी कि क्लोथ बना दूंगा। Cloth is a very good thing, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम पर जो यूथ है उसका काफी चॉइसेस काफी वाइड है, तो अगर मैं क्लोथ बनाऊंगा तो मेरा प्रोडक्ट अच्छे से बिकेगा। तो मैंने डिसाइड करा कि I will going to produce clothes, ठीक है। सेकंड है how to produce. Second है मैं बनाऊं कैसे, क्योंकि एक मिनट यहां पर देखना बच्चों ध्यान से, बनाऊं कैसे। दो तरीके होते हैं बनाने के मेजरली। पहला मशीन के थ्रू, जो ऑटोमेटिक आपके पास कपड़े बनकर आते रहेंगे। एक होता है इंसानों के थ्रू, मैन पावर, ठीक है, इंसान को लगा वो आपको कपड़े बनाकर देता है। एक होता है मशीन। तो जो मशीन वाली टेक्निक होती है उसे हम बोलते हैं कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक, और जो इंसान वाली टेक्निक होती है उसे बोलते हैं लेबर इंटेंसिव टेक्निक, ठीक है।
मेरे को एक बात बताओ, ये हमारे लिए एक प्रॉब्लम रहती है सिंपली, क्यों रहती है, सुनना मेरी बात को। कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक में पैसा ज्यादा लगता है, और पैसा ज्यादा लगता है तो उसका प्रॉब्लम है, पैसा ज्यादा लगता है तो पैसे का अरेंजमेंट ज्यादा करना पड़ेगा, मशीन्स को कभी-कभी इंपोर्ट भी कराना पड़ेगा अगर वो इंडिया के अंदर अवेलेबल नहीं है तो। तो जब पैसा ज्यादा लगता है मशीन के अंदर, ठीक है, लेकिन उसका एक फायदा भी है कि वो प्रोडक्शन बहुत तेज करके देता है, ठीक है। On the other side labour intensive technique में सबसे प्रॉब्लम ये है कि भाई प्रोडक्शन आपका स्लो होगा, लेकिन फायदा ये है कि आपको लेबर सस्ते में और एक मिनिमम, एक कहते हैं ना एक ऑप्टिमम या फिर एक सफिशिएंट अमाउंट में मिल जाएगी, कि क्योंकि हमारा, हमारा जो देश है उसकी पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है कि वो लेबर के अंदर कभी भी डेफिसिट में नहीं जा सकता, आपको लेबर इजीली अवेलेबल होगी। बात आ गई समझ में? तो यहाँ पर दोनों टेक्निक के कुछ अपने फायदे हैं, दोनों टेक्निक के कुछ अपने नुकसान हैं। बात आई समझ में? तो ये इकोनॉमी टू इकोनॉमी डिपेंड करेगा कि हम कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक की तरफ जाएं, लेबर इंटेंसिव टेक्निक की तरफ जाएं। इनिशियल डेज में क्या चीजें ठीक होंगी सोच के देखो। मेरे लिए मैं कहूँगा यार अभी अभी बिजनेस स्टार्ट कर रहा हूँ, पैसा मेरे पास कम है, मार्केट को समझना भी है, मैं लेबर इंटेंसिव टेक्निक की तरफ जाऊंगा। इसके दो फायदे होंगे। पहला फायदा मेरा पैसा कम लगेगा, दूसरा फायदा मेरे को लेबर आसानी के साथ मिल जाएगी। लेबर आसानी के साथ मिल जाएगी तो मैं एम्प्लॉयमेंट जनरेट करूंगा। अगर मैं एक मशीनरी लूंगा तो उस एक मशीनरी के ऊपर मेरे को दो लेबर की जरूरत पड़ेगी, लेकिन अगर मैं मशीनरी नहीं लेता तो मैं दस लेबर को हायर करूंगा, मैं दस लोगों को एम्प्लॉयमेंट दूंगा। तो एक ऐसी इकोनॉमी जहां पर पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है उस जगह पर तो लेबर इंटेंसिव टेक्निक की ही जरूरत होगी। तो ऑफकोर्स की बात है मैं क्या यूज करूंगा, लेबर इंटेंसिव टेक्निक यूज करूंगा, पैसा कम लगेगा और मैं इकोनॉमी का भी फायदा करूंगा। थर्ड होता है भैया for whom to produce, for whom to produce. तो बेसिकली इसके अंदर मैं क्या देखूंगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स देखूंगा कि जो भी मैं क्लोथ बना रहा हूं वो किस कम्युनिटी में डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए। गरीबों में, गरीबों के लिए मतलब सस्ते कपड़े बनाने चाहिए या अमीर सेक्टर के लिए महंगे कपड़े बनाने चाहिए, बूढ़े लोगों के लिए कपड़े बनाने चाहिए, मेरे जैसे एडल्ट लोगों के लिए कपड़े बनाने चाहिए, या थोड़े जेनजीज जो लोग तो होते हैं ना, जो बच्चे जो अठारह साल के लगभग के होते हैं उनके लिए कपड़े बनाने चाहिए, या बिल्कुल टॉडलर्स के लिए कपड़े बनाने चाहिए, ये भी एक फैक्टर होता है। बात आई समझ में आ फिर नहीं आई, क्लियर है? किस सेक्टर में जाना चाहिए, मुझे स्पोर्ट्स शूज बनाने चाहिए या कि जो मैं जो बच्चे स्पोर्ट्स की तरफ ज़्यादा झुके हुए हैं उनके लिए शूज़ बनाने चाहिए, या कैजुअल शूज़ बनाने चाहिए लाइक स्नीकर और ये सब जो जॉर्डन वॉर्डन आपके आते हैं इस टाइप के बनाने चाहिए। तो ये एक मेरे आगे प्रॉब्लम है। अब मैं किस सेक्टर को, किस कम्युनिटी को टारगेट करने वाला हूँ, तो ये प्रॉब्लम ना तीनों जो चीज़ें हैं वो एक इकोनॉमी के लिए सरदर्द होती है, सरदर्द होती हैं इकोनॉमी के लिए। बात ही समझ में नहीं आई, because the resources are limited. ये प्रॉब्लम क्यों आई? Because the resources are limited. यार मेरे को एक बात बताओ, मेरे पास अनलिमिटेड पैसा होता, ठीक है, मेरे पास पैसे की कोई प्रॉब्लम ही ना होती, तो मैं तो बच्चे के लिए भी बनाऊंगा, बड़े के लिए भी बनाऊंगा, मैं तो कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज करूंगा ना, मुझे टेंशन ही नहीं है। बट क्योंकि resources are limited, I want to use my resources in an optimal manner.
ठीक है, मैं अपना पैसा उस जगह पर इन्वेस्ट करना चाहता हूँ जहाँ से मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकूँ। इसी वजह से मैंने पहले ही डिसीजन लिया व्हाट टू प्रोड्यूस। क्लियर है या फिर नहीं है? बात आपकी समझ में आई या फिर नहीं आई? ये हर इकोनॉमी के आगे प्रॉब्लम है, क्योंकि हर इकोनॉमी में कुछ ना कुछ रिसोर्सेज हैं। अब इकोनॉमी उस रिसोर्सेज का यूज करके कुछ ना कुछ अच्छा बनाना चाहती है। अब अच्छा बनाने, क्या अच्छा बनाए, अच्छा कैसे बनाए, ठीक है, क्योंकि उसके बाद रिसोर्सेज यानी कि लेबर का यूज करके या कैपिटल का यूज करके, फिर किसके लिए अच्छा बनाए, ठीक है, क्योंकि उसके पास क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है, इस वजह से वो सारी कम्युनिटी को तो कवर नहीं कर सकती। वो ऐसी कम्युनिटी को कवर करेगी जहां पर उसको ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट मिल सके, ठीक है। अगर सपोज करो वो उसको उस केस में माइंडसेट भी काम आता है, बात आई समझ में। अगर वो कहेगा नहीं मुझे बल्क में प्रोडक्शन करना है तो सस्ते कपड़े बनाओ, ठीक है। वो कहेगा नहीं मुझे कम चीजें बनानी है लेकिन महंगी बेचनी है तो रिच सेक्टर के लिए बनाओ। जैसे फॉर एग्जांपल रॉयल्स रॉयस और मारुति सुजुकी, मारुति सुजुकी जो है आ, हमारे जो मिडिल क्लास लोग हैं उनके लिए अपनी गाड़ियां बनाता है और साल के अंदर लाखों गाड़ियां बेचता है। उधर अदर साइड रॉयल्स रॉयस है, वो बेटा साल के अंदर 100-200 गाड़ियां बेचेगा, लेकिन उसके बाद भी रॉयल्स रॉयस का जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा रहता है। क्यों? दोनों की सोच अलग अलग है, सोच अलग अलग है ना, किस कम्युनिटी को वो रिप्रेजेंट कर रहा है अपने प्रोडक्ट को। सो, यही प्रॉब्लम होती है। तो अगर हम सबसे पहले यहाँ पर देखें तो व्हाट टू प्रोड्यूस में यही आएगा कि भैया कौन सा गुड्स बनाए, कौन सी सर्विसेज बनाए, क्लियर है, और कितनी क्वांटिटी में बनाए। तो ये दोनों चीजें आती हैं। पहली क्या आती है, क्या बनाए, selection of goods and services, ये पहला फैक्टर इसके अंदर आता है। दूसरा आता है कितनी क्वांटिटी बनाए, दोनों चीजें आती हैं। बात ही समझ में यहाँ पर नहीं है क्योंकि वो हमारी रिसोर्सेज के अकॉर्डिंग डिसाइड होगा। हम डिसीजन लेके रहे हैं because the resources are limited. पैसा अनलिमिटेड होता तो मैं कितना भी बनाऊं, मुझे सोचने की क्या जरूरत है, कुछ भी बनाऊं मुझे सोचने की क्या जरूरत है। बात ही समझ में नहीं आई, because the resources are limited. एक लाख रुपए पड़े, एक लाख रुपए में मैं एक ही फैक्ट्री सेटअप कर सकता हूँ, तो मैं किस चीज की वो फैक्ट्री सेटअप करूँ, इसी वजह से तो सोचना पड़ रहा है, because the resources are limited. वही तो हमारी सेंट्रल वो एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम थी, वहीं से तो सारी चीजें स्टार्ट होती है। स्कार्सिटी से ही तो सब्जेक्ट बना इकोनॉमिक्स, और उसी में हम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। नेक्स्ट है हाउ टू प्रोड्यूस, कैसे बनाऊं, सिलेक्शन ऑफ टेक्निक। यहाँ पर क्या आता है बच्चों, सिलेक्शन ऑफ टेक्निक, कि मुझे जो अपना प्रोडक्शन करना चाहिए वो कैसे करना चाहिए। बात ही समझ में। इसमें दो टेक्निक यूज होती हैं। पहली होती है हमारी कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक, यानी कि मशीन्स का यूज करके। किसका यूज करके बच्चों, मशीन्स का यूज करके। इसमें मशीन्स का यूज करके, जब मशीन्स यूज करोगे तो आप लोगों की लेबर कम यूज होगी। और सेकंड है हमारी labour intensive technique, labour intensive technique, इसके अंदर किसका यूज करोगे, लेबर का यूज करोगे। अब ये दोनों अपनी अपनी जगह सुटेबल है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ बेटा यूरोपियन कंट्रीज की, तो यूरोपियन कंट्रीज इस मेथड को यूज करेंगी क्योंकि वहां पर पॉपुलेशन कम है, क्योंकि वहां पर पॉपुलेशन कम है तो लेबर की जो अवेलेबिलिटी है वो कम रहेगी, ह्यूमन रिसोर्स की अवेलेबिलिटी हमेशा कम रहेगी यूरोप के अंदर। लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के लिए ये चीज़ एकदम परफेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और इतना ज़्यादा इन्वेस्ट करने को पैसा लोगों पे होता नहीं है, ठीक है, अगर आम जनता की बात करें। So it all depends upon the economy to economy, किस इकोनॉमी के लिए कौन सी चीज़ें ठीक है। यूरोप कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक को इस वजह से, उसके पास पैसा है ऑफकोर्स है, लेकिन उसके पास दूसरा एक बहुत बड़ा रीजन ये भी है, अगर वो लेबर इंटेंसिव टेक्निक के साथ जाए तो उसके पास बंदे ही नहीं उनके काम करने को, क्योंकि यूरोप में वैसी पॉपुलेशन कम है। बात आई समझ में? तो एक कंट्री जहाँ पर पॉपुलेशन कम है वो ऑफकोर्स ही बात है कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक की तरफ जाएगी, लेकिन एक कंट्री जहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है उसके लिए सुटेबल है कि भैया आप लेबर इंटेंसिव टेक्निक की तरफ जाओ, उससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ता है। फॉर हुम टू प्रोड्यूस, अब किसके लिए बना रहे हैं, तो इस केस में हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा अपना क्या डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को। तो distribution of production of goods and services के ऊपर हम लोग ध्यान देते हैं, क्लियर है। कैटेगरी ऑफ पीपल को हम लोग सेलेक्ट करते हैं इसके अंदर, जो कि हमारे गुड्स को कंज्यूम करेगी, कि हमें ज़्यादा पुअर के लिए बनाने चाहिए या कम रिच के लिए बनाने चाहिए, या फिर ज़्यादा रिच के लिए बनाने चाहिए, कम पुअर के लिए बनाने चाहिए, बच्चों के लिए बनाने चाहिए, बड़ों के लिए बनाने चाहिए, ये भी इसके अंदर आ सकता है, ठीक है। स्पोर्ट्स पर्सन के लिए बनाना चाहिए या फिर ऑफिस वालों के लिए बनाना चाहिए, जेंजीज के लिए बनाना चाहिए। तो बहुत सारी कैटेगरीज में हमें डिसाइड करना पड़ेगा। तो ये हमारे आगे तीन इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, पहला क्या बनाए, दूसरा कैसे बनाए, तीसरा किसके लिए बनाए। ओके, नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, और ये तो मैं आपको एक मिनट के अंदर समझा दूंगा, एक मिनट के अंदर मैं आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट समझा दूंगा। सपोज करो बच्चों, आ, मैं एक फ्रेशर कॉलेज स्टूडेंट हूँ, मेरा अभी अभी कॉलेज खत्म हुआ है और मेरा मैंने कॉलेज में बहुत अच्छा परफॉर्म करा और मेरे को तीन पैकेजेस मिले कॉलेज की तरफ से, ठीक है, मुझे तीन जॉब के ऑप्शंस मिले कॉलेजेस की तरफ से। आइए देखते हैं। पहला ऑप्शन मिला वो मेरे को मिला गूगल की तरफ से। जो पहला ऑप्शन मिला बच्चों वो मेरे को मिला गूगल की तरफ से। तो गूगल ने मेरे को क्या ऑफर करा, गूगल ने मेरे को ऑफर करा 18 लैक्स पर एनम, यानी कि साल में वो मेरे को 18 लाख रुपए देंगे। सेकंड, अमेजॉन ने मेरे को ऑफर दिया, अमेजॉन ने मेरे को 20 लाख पर एनम का ऑफर दिया, ठीक है। थर्ड है, उसका मेरे को मान के चलो टाटा से ऑफर मिला, टीसीएस से ऑफर मिला 24 लैक्स पर एनम। मेरे को एक बात बताओ, उसमें से छोटी सी मैं क्या चूज करूंगा, सबको पता है जो सबसे ज्यादा होगा वो चूज करूंगा। तो आई चूज दिस, इसको मैं सेलेक्ट करूंगा, इसको मैं सेलेक्ट करूंगा, क्लियर है। अगर, अगर इन केस मैं इसको सेलेक्ट ना करता तो मैं किसे सेलेक्ट करता? अगर मैं टीसीएस को सेलेक्ट ना करता बच्चों तो मैं किसे सेलेक्ट करता? I will go with Amazon, क्योंकि वही मेरे लिए बेस्ट ऑप्शन था टीसीएस के बाद। तो ये बच्चों मेरा क्या था, नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव था या नहीं था, नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन था या नहीं था मेरे लिए?
अगर मेरे पास टीसीएस ना होता तो मैं किसे चूज करता? अमेज़न चूज करता, नहीं करता। तो बेसिकली टीसीएस के बाद मेरे लिए बेस्ट ऑप्शन कौन था? अमेज़न था। बात ही समझ में यहाँ पे नहीं आई। तो बच्चों अमेज़न क्या बन गया मेरा, क्योंकि अमेज़न मेरा नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव है, वही मेरा क्या बन गया? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कि अमेज़न को ठुकरा कर मैंने टीसीएस का हाथ पकड़ लिया बच्चों, अमेज़न को ठुकरा कर मैंने टीसीएस का हाथ पकड़ लिया। क्या गूगल भी हमारी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होगी? नहीं, गूगल किसी भी कैटेगरी में नहीं आएगी। ये यहाँ पर ना बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, क्लैरिटी उनको ढंग से नहीं मिलती है। क्यों? मैंने देखा है अक्सर बच्चे क्या समझते हैं इस जगह पर, बच्चे समझेंगे अगर मैंने टीसीएस को पकड़ लिया तो यानी कि गूगल और अमेजन दोनों मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, जो कि गलत है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हमेशा एक ही रहने वाली है, मतलब नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव। अगर टीसीएस को मैं सेलेक्ट ना करता तो टीसीएस के बाद कौन सी कंपनी को सेलेक्ट करता? ऑफ कोर्स की बात है अमेजन। तो Amazon is my next best alternative, then Amazon, if Amazon is my next best alternative then it will be my opportunity cost. Simple सा कॉन्सेप्ट है, गूगल कहीं पर भी फ्रेम के अंदर आएगा भी नहीं। बात आ गई बच्चों आपको समझ में? कोई प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं है। So that is a definition of opportunity cost, and opportunity cost is really very simple. So opportunity cost is the cost of next best alternative foregone. अब वो जा चुका है, ठीक है, जैसे ही मैंने टीसीएस सेलेक्ट करा अमेजॉन मेरी जिंदगी से चला गया। बात आ गई समझ में या फिर नहीं आई? कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, ऐसा वैसा होगा नहीं, ये हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल ही है बच्चों, लड़कों की जिंदगी में बहुत ही कम ऐसा होता है। सपोज करो आप स्कूल गए, you are you are a very famous boy in school, ठीक है, आप गए, आपको तीन लड़कियों ने प्रपोज करा, आप कंफ्यूज हो, आपने सबसे बेस्ट वाली थी उसका हाथ पकड़ लिया, ठीक है। अगर वो नहीं होती तो उसके बाद बेस्ट कौन सी होती, वो आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। क्लियर है? और जैसे ही आपने बेस्ट वाली का हाथ पकड़ा, वो तो बेटा चली गई ना, फॉर गॉन, चली गई, तो आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बन गई वो, ठीक है, जो आपका नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव था वो गया। बात आ गई समझ में यहाँ पे नहीं आई? तो ऐसे ही, तो opportunity cost is the cost of next best alternative foregone, चला गया, कोई प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं है। जैसे ही आपने टीसीएस का ऑफर पकड़ा, आपके लिए अमेजॉन का ऑफर एक्सपायर हो गया। क्लियर है? ओके ग्रेट। हो, इस चैप्टर की जान, इस चैप्टर की जान, इस चैप्टर का सोल। इधर ध्यान से देखो एक चीज, सपोज करो, सपोज करो एक फार्मर है, एक फार्मर के पास लैंड है, उस लैंड के ऊपर फार्मर वीट भी उगा सकता है, फार्मर उस लैंड के ऊपर वीट भी उगा सकता है, और फार्मर उस पर राइस भी उगा सकता है, यानी कि वीट और राइस दोनों इस पर प्रोड्यूस कर सकता है। तो फार्मर कुछ ऑल्टरनेटिव ले सकता है। क्या फार्मर कहेगा, या तो मैं इस पूरी लैंड पर वीट उगाऊं, या तो मैं इस पूरी लैंड पर वीट उगाऊं, क्लियर है, या फिर मैं इस पूरी लैंड पर अपने राइस उगाऊं, या मैं इस पूरी लैंड पर अपने राइस उगाऊं, कुछ भी कर सकता है ना, उसके हाथ में, क्लियर है नहीं क्लियर है। या फिर मैं कुछ वीट उगाऊं कुछ राइस उगाऊं, बट उसके पास बहुत सारे ऑल्टरनेटिव निकलेंगे कि अगर वो पूरा वीट उगाएगा एक ऑल्टरनेटिव, पूरा राइस उगाएगा दूसरा ऑल्टरनेटिव, थोड़ा वीट उगाएगा ज्यादा राइस उगाएगा एक ऑल्टरनेटिव, ज्यादा वीट उगाएगा थोड़ा राइस उगाएगा एक ऑल्टरनेटिव, दोनों बराबर उगाएगा एक ऑल्टरनेटिव। तो उसके पास बहुत सारे ऑल्टरनेटिव निकल कर आएंगे कॉम्बिनेशंस के। क्लियर है, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। जो इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर समझने की वो ये है, because the land is limited, because the land area is limited, land का क्या है, एरिया इज लिमिटेड। तो अगर सपोज करो वो पूरी लैंड पर वीट उगा रहा है, वो पूरी लैंड पर बच्चों वीट उगा रहा है, ये समझने वाली चीज है, यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर ये समझ में आ गया तो पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। अगर वो वीट उगा रहा है, बात आई समझ में, पूरी लैंड पर, और उसने डिसाइड करा नहीं नहीं अब मैं थोड़ा थोड़ा राइस भी उगाऊंगा, तो बेटा जैसे ही वो राइस उगाना स्टार्ट करेगा तो क्या होगा, वीट का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, वीट का प्रोडक्शन कम हो जाएगा। ये सपोज करके चलो, सपोज क्या ये असलियत है, because the area of the land is limited. Suppose करो वो इतने एरिया में, फॉर एग्जाम्पल वो इतने एरिया में जो है वीट उगा रहा है, क्लियर है, और इतने एरिया में उसने राइस बनाना स्टार्ट करा, तो बच्चों जैसे ही पहले इतने एरिया में वीट उग रही होगी ना, जैसे ही उसने राइस बनाने इस एरिया में स्टार्ट करा तो उसका वीट का प्रोडक्शन कम हो गया फिर नहीं हो गया, हो गया। तो जब भी जब भी बच्चों आपके पास रिसोर्सेज लिमिटेड होती हैं और आप रिसोर्सेज को पहले एक ऑल्टरनेटिव में डिवाइड कर रहे थे, लेकिन जैसे ही आप दूसरा ऑल्टरनेटिव रिसोर्सेज में लेकर आएंगे तो आपका पहले ऑल्टरनेटिव का आउटपुट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो जैसे ही वो वीट उगा रहा था पूरे पर, लेकिन उसने राइस का प्रोडक्शन जैसे स्टार्ट करा सेम लैंड के ऊपर, तो वीट का प्रोडक्शन कम हो गया। और जैसे जैसे वाइट का राइस का प्रोडक्शन बढ़ेगा, वीट का प्रोडक्शन कम होता चला जाएगा, because the land is limited. अगर लैंड लिमिटेड ना होती तो, तो ये प्रॉब्लम आती ही नहीं ना, रिसोर्सेज लिमिटेड ना होती तो ये प्रॉब्लम होती नहीं। सारी प्रॉब्लम की जड़ क्या है, because the resources are limited. अगर यहाँ पर लैंड हमारे पास अनलिमिटेड होती तो कहीं पर भी राइस उगाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, because the land is limited, उसने थोड़ा सा राइस उगाया, उसकी वीट कम हो गई। यही इसके अंदर क्या है बच्चों, यही इसके अंदर ग्रैबिंग पॉइंट है, यही हम लोगों को कैच करना था। आओ देखो, production possibility frontier, production possibility frontier को इतने नामों से हम और जानते हैं, production possibility curve, production possibility boundary, transformation curve, transformation boundary, transformation frontier, ठीक है। किसी भी नाम से टीचर पे दे देगा, फिर आप गालियां दोगे ये तो पढ़ाया नहीं था, तो नाम अच्छे से देख लेना, सिनोनिम्स अच्छे से देख लेना। ओके, The production possibility frontier refers to the graphical representation. Okay, अगर यहाँ पर मैं एक चीज देखूं आप लोगों को कि इसके अलग-अलग ऑल्टरनेटिव्स बनेंगे या नहीं बनेंगे, कि ऑल्टरनेटिव 1, ऑल्टरनेटिव 2, ऑल्टरनेटिव 3, कि इस केस में क्या करेगा, इस केस में कितना कितना प्रोडक्शन करेगा, इस केस में क्या करेगा। तो जब हम इस सारे ऑल्टरनेटिव्स को एक ग्राफ के ऊपर रिप्रेजेंट कर देंगे कुछ इस तरह से, इसी को हम लोग बोलते हैं पीपीएफ। जो हमारे पास लाइन बनकर आती है बच्चों, अब इसी को बोलते हैं पीपीएफ। अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे, फिलहाल बेसिक समझो, क्लियर है। तो बस इसी के बारे में बोला गया, जब आप अलग-अलग ऑल्टरनेटिव को, हर एक ऑल्टरनेटिव कॉम्बिनेशन बताता है मैक्सिमम गुड्स और सर्विसेज का जो कि एक इकोनॉमी प्रोड्यूस कर सकती है। यानी कि हर ऑल्टरनेटिव मेरे को क्या बता रहा था कि एक फार्मर अपनी उस लैंड के ऊपर मैक्सिमम कितना प्रोडक्शन कर सकता है और उस प्रोडक्शन के अंदर वीट और राइस के क्या-क्या कॉम्बिनेशन रखेगा। तो जब आप उन सारे कॉम्बिनेशंस को रिप्रेजेंट कर दोगे एक ग्राफ के ऊपर, और उसी ग्राफ को क्या बोला जाएगा बच्चों, पीपीएफ बोला जाएगा। वो कुछ इस तरीके का होता है। तो इस तरीके का होता है, ये हमारी वाई एक्सिस, ये हमारी एक्स एक्सिस, ये हमारा पीपीएफ, और ये जितने भी पॉइंट्स इसके ऊपर आएंगे ना, वो पॉइंट्स एक कॉम्बिनेशंस बताएंगे कि इस पॉइंट के ऊपर कितना वीट और कितना राइस उग रहा है, ठीक है। तो यही अब है ना, यही होता है पीपीएफ। कोई बात इसके अंदर तो दूसरी बात याद रखने वाली है कि हमेशा जो पीपीएफ माना जाता है, पीपीएफ की जो लाइन आती है, उसका मतलब ये होता है कि उसके ऊपर आपकी जो रिसोर्सेज वो मैक्सिमम यूटिलाइज हो रही हैं। तो यानी कि जब भी फार्मर अपने केसेस बनाएगा कि उसे इतना वीट उगाना है, इतना राइस उगाना है, तो माना जाएगा कि उसने लैंड का एक एक हिस्सा यूज करा है, कहीं पर भी कोई भी लैंड खाली नहीं छोड़ी होगी, उसने अपने रिसोर्सेज का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करा है। ग्रेट, ओके, आ जाओ। तो ये हमारे पास केस निकल कर आए। अब आप इसमें ध्यान से देखना, सपोज करो पॉसिबिलिटी 1 क्या है कि एक फार्मर कॉटन बिल्कुल नहीं उगा रहा, लेकिन वीट जो है, बेटा यहाँ पर वीट राइस आना चाहिए, कॉटन की जगह मैं कहता हूँ राइस ले लो, ठीक है, तो ज़्यादा सुटेबल होगा, ठीक है। पॉसिबिलिटी 1 क्या है कि वो बिल्कुल राइस नहीं उगाएगा, पूरी पूरी वीट उगाएगा, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। पॉसिबिलिटी 2 क्या है कि उसने एक यूनिट राइस की उगाना चालू करी तो वीट की कम हो गई, वीट की कम हो गई। ऐसी जैसे जैसे राइस की बढ़ाएगा अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी, वीट बच्चों कम होता चला जा रहा है। एंड टाइम पर क्या होगा कि खाली राइस ही उगा रहा होगा, वीट बिल्कुल नहीं उगा रहा होगा। और ये कुछ हमारे केसेस बने जो कि मैंने आपको समझाया था। अब ये सारे केसेस को जब मैं ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर दूंगा तो मेरे को पीपीएफ मिलने वाला है। मेरे को बच्चों क्या मिलने वाला है, पीपीएफ मिलने वाला है। लो बनाकर दिखा देते हैं, क्या ही प्रॉब्लम है। ये बच्चों क्या है हमारा वाई एक्सिस, ये बच्चों क्या है हमारा एक्स एक्सिस। अब मेरे को देखो, अब आपको कंफ्यूजन होगा कि कौन सा जो है वाई एक्सिस पे लूं, कौन सा एक्स एक्सिस पे लूं। जो कम हो रहा है उसको वाई एक्सिस पे ले लो और जो बढ़ रहा है उसको एक्स एक्सिस पे ले लो, सबसे अच्छा तरीका है। तो बढ़ क्या रहा है, राइस बढ़ रहा है, तो राइस को एक्स एक्सिस पे ले लेते हैं, राइस को बच्चों एक्स एक्सिस पे ले लेते हैं। तो ये हो गया 1 2 three four five six, ये हो गया हमारा राइस, ठीक है। और जो कम हो रहा है उसे वाई एक्सिस पे ले लो, बेसिकली वीट। अब वीट हमारे पास कितनी है, वीट हमारे पास मैक्सिमम ट्वेंटी वन है, थ्री के मल्टीपल्स में मैं ले लेता हूँ three six nine twelve fifteen eighteen twenty one. Okay cool, okay. अब इसको हम प्लॉटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं कि वो पहले केस में क्या कर रहा था, वो पहले केस में पूरा का पूरा वीट ही उगा रहा था, पहले केस में पूरा का पूरा वीट उगा रहा था, राइस जीरो था, वीट ट्वेंटी वन था, यानी कि पहला पॉइंट इस जगह पर आएगा। कूल है। सेकंड पॉइंट में एक राइस है और ट्वेंटी वीट है, एक राइस है और ट्वेंटी वीट है, यानी कि सेकंड पॉइंट कहीं ना कहीं हल्का सा इधर आएगा, सेकंड पॉइंट हल्का सा नीचे आएगा, रुको आ, कुछ इस जगह पर आएगा सेकंड पॉइंट। कूल है। फिर वो दो वीट उगा रहा है और अठारह राइस, सॉरी दो राइस और अठारह वीट, यानी कि जो थर्ड पॉइंट आएगा वो कुछ इस जगह पर आएगा, है ना। फिर उसके बाद वो क्या कर रहा है, तीन राइस पंद्रह वीट, तीन राइस और पंद्रह वीट, यानी कि कुछ इस जगह पर आएगा, ठीक है, कुछ इस जगह पर आएगा, ओके। फिर उसके बाद चार राइस और ग्यारह वीट, चार राइस और ग्यारह वीट, यानी कि कुछ इस जगह पर आएगा, कुछ इस जगह पर आएगा, कूल है। फिर उसके बाद पांच राइस और छह वीट, पांच राइस और छह वीट, यानी कि कुछ इस जगह पर आएगा, ओके। फिर उसके बाद जीरो राइस और सॉरी सिक्स राइस और जीरो वीट। तो जब मैं इसको कनेक्ट करूंगा तो बेटा अभी हो सकता है बोर्ड के ऊपर ढंग से निकल के ना आया हो, लेकिन कुछ इस तरीके का ही शेप बनेगा। तो इसको एक बार हटा के मैं ठीक कर देता हूँ, ये कुछ इस जगह पर आएगा, ये कुछ बच्चों इस जगह पर आएगा, ठीक है। तो ये मेरे पास पॉइंट आ गए। तो ये पॉसिबिलिटी वन थी मेरी, ये पॉसिबिलिटी टू थी, ये पॉसिबिलिटी थ्री थी, ये पॉसिबिलिटी फोर थी, ये पॉसिबिलिटी फाइव थी, ये पॉसिबिलिटी सिक्स थी और ये पॉसिबिलिटी सेवन थी। तो मैंने साथ ही साथ जो केसेस थे, साथ ही साथ जो पॉसिबिलिटीज थी, वो मैंने ग्राफ के ऊपर रख दी, बिल्कुल। तो ये ग्राफ मेरा क्या बन गया, ग्राफ मेरा पीपीएफ बन गया, ठीक है। इसकी कुछ प्रॉपर्टी होती हैं, एक बार देख लो। इट इज डाउनवर्ड स्लोपिंग, अगर आप देख रहे होगे तो ये ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, नहीं आ रहा, तो it is a downward sloping. कैसा स्लोप है, डाउनवर्ड स्लोपिंग पहला तो। सेकंड, इसका शेप कैसा है, शेप, शेप कैसा है इसका, शेप है बेटा कॉन्केव टू ओरिजिन। कैसा शेप है बच्चों, Concave to origin. Concave convex lenses के बारे में आपने पढ़ा होगा, मेरे से अच्छे से जानते होंगे। अगर कोई इंसान ये ओरिजिन पे खड़ा हुआ है और इसकी तरफ देख रहा है तो उसे कॉन्केव शेप दिखाई देगी, कॉन्वेक्स शेप दिखाई देगी? कॉन्केव शेप दिखाई देगी। जब कॉन्केव शेप दिखाई देगी तो कॉन्केव टू द ओरिजिन हो जाएगा।
तो ये इसके अंदर इंपॉर्टेंस था। अच्छा, इस लाइन पर जितने भी पॉइंट्स आएंगे हर पॉइंट पर एक पॉसिबिलिटी मिलने वाली है और उस पॉसिबिलिटी पर यह माना जाएगा कि उस फार्मर ने अपनी पूरी हंड्रेड परसेंट रिसोर्सेज को ढंग से यूज करा है और उसके बाद वो इस जगह पर पहुंच पाया है। क्लियर है? यानी कि पीपीएफ हमेशा वो कॉम्बिनेशन बताएगा, पीपीसी हमेशा वो कॉम्बिनेशन बताएगा जिस कॉम्बिनेशन पर रिसोर्सेज को हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज करा गया है, एक परसेंट भी वेस्टेज नहीं है। इससे ज्यादा प्रोडक्शन हो ही नहीं सकता, कम तो हो सकता, ज्यादा इससे नहीं हो सकता अगर रिसोर्सेज हमारी सेम है तो। क्लियर है? ओके, आई थिंक ये क्लियर हो गया होगा। अब एक कॉन्सेप्ट आता है मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जिसे हम लोग बोलते हैं एमओसी। यहाँ पर एमओसी समझ के देखना, देखो पहले केस में एमओसी नहीं निकलेगा, क्यों नहीं निकलेगा अभी बताऊंगा। दूसरे केस में एमओसी निकलेगा, देखना। बच्चों यहाँ पर मैंने एक राइस का प्रोडक्शन क्या बढ़ाया तो एक वीट का प्रोडक्शन कम हो गया। तो मैं यहाँ पर क्या बोलूंगा कि एक राइस की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट एक वीट थी या नहीं थी? अगर मैं एक राइस नहीं उगाता तो क्या उगाता, नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव क्या होता, वीट होता या नहीं होता? तो यहाँ पर मेरी जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट थी, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी वो क्या थी, एक वीट थी, वन डब्ल्यू थी, यानी कि एक वीट थी। जैसे ही मैंने अपना एक और राइस का प्रोडक्शन बढ़ाया, मेरा वीट का प्रोडक्शन दो से कम हो गया। तो यहाँ पे मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या थी, टू वीट थी। बात आई समझ में यहाँ पर नहीं आई? जैसे ही मैंने अपना राइस का एक और प्रोडक्शन बढ़ाया तो मेरा वीट का प्रोडक्शन तीन से कम हो गया। यहाँ पे यानी कि मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या थी, थ्री डब्ल्यू। ऐसे ही यहाँ पे मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होगी, फोर डब्ल्यू। यहाँ पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होगी, फाइव डब्ल्यू। और यहाँ पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होगी, सिक्स। बात ही समझ में नहीं आई? तो मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट समझ में आ गया होगा, अभी हम लोग पढ़कर आ रहे हैं, वही एग्जैक्टली सेम है। एमआरटी, एमआरटी कुछ भी नहीं होता, दोनों चीजें सेम है, एमओसी एमआरटी सेम है, बस एमआरटी को हम लोग रेशियो की फॉर्म में लिखते हैं। किसकी फॉर्म में लिखते हैं, रेशियो की। अब यहाँ पर बस ये पता लग रहा है एक वीट को सेक्रीफाइस करा, दो वीट को सेक्रीफाइस करा, तीन वीट को सेक्रीफाइस करा। अगर मैं इसे एमआरटी की फॉर्म में लिखूंगा तो एक वीट को सेक्रीफाइस करा एक राइस के लिए, अब ये एमआरटी बताता है, यानी कि रेशियो की फॉर्म में बताता है। दो वीट को सेक्रीफाइस करा एक राइस के लिए, तीन वीट को सेक्रीफाइस करा एक राइस के लिए, चार वीट को सेक्रीफाइस करा एक राइस के लिए, पांच वीट को सेक्रीफाइस करा एक राइस के लिए, और सिक्स वीट को सेक्रीफाइस करा बच्चों एक राइस के लिए। तो यहाँ पर ये रेशियो की फॉर्म में बता दिया कि अच्छा एक वीट, दो वीट, तीन वीट को तो सेक्रीफाइसेस करा, लेकिन किसके लिए करा, एक राइस के लिए करा। तो रेशियो की फॉर्म में मेरे को बता रहा। कोई प्रॉब्लम इसके अंदर? आई थिंक एमओसी और एमआरसी दोनों, एमआरटी दोनों समझ में आ गया होगा। MOC and MRT similar in nature, but MOC खाली जो सेक्रीफाइस हुआ है वो दिखाएगा, एमआरटी दोनों का रेशियो बताता है कि अच्छा तीन सेक्रीफाइस कराए ना, कितने के लिए कराए वो भी रेशियो लगा के आगे दिखा देता है। ओके कूल, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये हो चुका होगा। तो मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पता ही है, MOC refers to the number of units of commodity sacrifice, कितना आपने सेक्रीफाइस करा To gain one one additional unit. तो आपने एक राइस को गेन करने के लिए जितना सेक्रीफाइस करा वो आपकी क्या है, एमओसी है। कोई problem? In case of PPF MOC is always increasing. PPF के केस में एमओसी क्या रहेगी बच्चों, हमेशा इंक्रीज करेगी। इसका रीजन एक मिनट में समझाऊंगा, समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे से। सपोज करो कुछ लेबर, देखो स्टार्टिंग में हमने क्या देखा, खाली वीट ही वीट बननी है। तो बेटा जो लेबर वीट बनाने में लगी होगी उसको खाली वीट बनानी आती होगी, हाँ या ना? उसे राइस बनाना नहीं आता होगा, या फिर वो वीट बनाने में एक्सपर्ट होगी, उसे राइस अच्छे से बनाना नहीं आता होगा। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो जब फार्मर ने डिसाइड करा होगा, होगा कि मुझे राइस भी बनाना है, तो बेटा उसे कुछ लेबर वीट से राइस पे शिफ्ट करनी पड़ेगी, नहीं करनी पड़ेगी? कॉमन सेंस के साथ बताओ, वो कौन सी लेबर को वीट बनाने से राइस बनाने पे शिफ्ट करेगा? वो हमेशा उस लेबर को शिफ्ट करेगा जिस लेबर को वीट भी अच्छे से बनाना नहीं आता, क्योंकि उसे सारी लेबर को राइस बनाना सिखाना पड़ेगा। जिसे वीट बहुत अच्छे से बनाना आता है उसको भी उसे राइस बनाना सिखाना पड़ेगा, जिसे वीट बहुत कम अच्छे से बनाना आता है उसे भी उसे राइस बनाना सिखाना पड़ेगा। बात आई समझ में? मैं उसकी जगह होता मैं हमेशा जिसे वीट बनाना नहीं आता उसको मैं राइस पे शिफ्ट करता, क्योंकि सिखाना है तो मैं ऐसे को सिखाऊंगा ना कि मेरा वीट का प्रोडक्शन भी ना रुके। बात ही समझ में नहीं आई? तो इनके जब मैंने पहली लेबर को शिफ्ट करा होगा तो वो खाली एक वीट बना रही होगी, और क्योंकि वो इस वजह से मेरा एक वीट का ही सेक्रीफाइस हुआ। सबसे पहले मैंने उस लेबर को सेक्रीफाइस, उस लेबर को शिफ्ट करा जिस लेबर को सबसे कम अच्छे से वीट बनाना आता है, फिर उस लेबर को सेक्रीफाइस करा जिसे थोड़ा सा अच्छे से वीट बनाना आता है। तो इस वजह से आप देख पा रहे होंगे कि जो लेबर मैंने शिफ्ट करी उसको खाली एक एक राइस ही बना रही है, क्योंकि वो पहली बार बना रही होगी। लेकिन इस केस में आप क्या देख रहे हो कि वो वीट अच्छे से बना रहा होगा। तो पहले मैंने सबसे बेकार वाली लेबर को शिफ्ट करा, फिर उससे थोड़ी अच्छी वाली, फिर उससे थोड़ी अच्छी वाली, दे देखते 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 जो लास्ट में सबसे अच्छा काम कर रही थी उसको भी शिफ्ट करना पड़ा। इस वजह से आप क्या देख रहे हो, एमआरटी बढ़ती चली जा रही है। क्योंकि जब जैसी लेबर में शिफ्ट करूंगा मेरा कुछ वीट का लॉस तो होगा, वीट का सेक्रीफाइस तो होगा। तो जो लेबर एक्सपर्ट होगी उसे जब मैंने बाद में शिफ्ट करा तो मेरा बाद में सेक्रीफाइस ज्यादा था, तो स्टार्टिंग में कम था, बाद में ज्यादा था, इस वजह से मेरा एमओसी इंक्रीज करा। ठीक है, तो एमओसी हमेशा बच्चों क्या करेगा, इंक्रीज करेगा in case of PPF. Same MRT, MRT क्या बताता है, रेशियो बताता है। बस क्या बताता है, रेशियो बताता है। किसका रेशियो बताता है, कितना सेक्रीफाइस करा कितना गेन करा, वो रेशियो भी मैंने निकाल के बताया था। एमआरटी बेटा स्लोप भी बताता है किसका, पीपीएफ का। तो जो एमआरटी होगा वही आपका स्लोप भी होगा। तो मैं कह सकता हूँ एमआरटी भी, MRT is also increasing, MOC and MRT is always increasing. Clear है, कोई प्रॉब्लम? ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि एजम्पशंस क्या होती है पीपीएफ के पीछे। पहली एजम्पशन ये होती है कि खाली दो गुड्स प्रोड्यूस होंगे। जितने भी आपके रिसोर्सेज हैं, लैंड लेबर जितनी भी थी, फार्मर ने खाली दो ही गुड्स प्रोड्यूस करे थे। सेकंड क्या है, the amount of resources in an economy is fix. मैंने बताया था जो फार्मर की लैंड है, लेबर है, वो क्या रहने वाली है, फिक्स रहने वाली है। उस लैंड को आप चाहे वीट बनाने में यूज कर सकते हैं, चाहे राइस बनाने में यूज कर सकते हैं, आप उसे चेंज कर सकते हैं किसके लिए यूज करना है, बट उस लैंड को कम या ज्यादा नहीं कर सकते, वो फिक्स रहने वाली है। Resources fully and efficiently utilise होंगे, यानी कि हंड्रेड परसेंट आप उसका यूज कर रहे हो, कोई भी रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं करने दे रहे, ये भी मैंने बताया था। Resources are not equally efficient in production, और इसी की वजह से ही बच्चों मेरा एमआरटी इंक्रीज हो रहा है। अगर सारी लेबर इक्वली परफेक्ट होती वीट बनाने में भी और राइस बनाने में भी, तो मेरा एमओसी हमेशा इक्वल रहता। लेकिन ये तो पॉसिबल नहीं है ना, ये तो पॉसिबल नहीं है। अभी आप मेरे से बोलोगे सर खड़े होकर मैथ पढ़ाना स्टार्ट कर दो, बात ही समझ में नहीं आई, तो आप खुद देखोगे कि मैं हो सकता है इतने अच्छे से मैथ ना पढ़ा पाऊँ, मुझे पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, तब जाके मैं पढ़ा पाऊंगा। क्लियर है या फिर नहीं है? लेकिन ऑन द अदर साइड आप उशांक सर को बोलोगे तो वो मैथ बहुत अच्छे से पढ़ा लेंगे, बात ही समझ में नहीं आई, क्लियर है नहीं क्लियर है? तो बेटा यही प्रॉब्लम है। तो आप जब किसी ऐसी लेबर को शिफ्ट करोगे जिस लेबर को वो काम बहुत अच्छे से आता है और आपने उसे किसी और काम पे लगा दिया, तो आप जो सेक्रीफाइस करने वाले हो ना वो बहुत ज्यादा होगा। कि अगर आप मेरे से अभी बोलोगे कि सर इकोनॉमिक्स छोड़ के मैथ पढ़ाना स्टार्ट कर दो, तो मैथ में जो मेरा आउटपुट निकलेगा वो बहुत कम निकलेगा, लेकिन यहाँ से जो मेरा आउटपुट कम होगा वो बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो यहाँ से आपको लॉस ज्यादा होगा, वहां पर आपको प्रॉफिट कम होगा। यही आप देख पा रहे होगे, यही आप देख पा रहे होगे। क्लियर है? तो level of technology assume to be constant, मतलब बेसिकली सेम टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं राइस बनाने में भी, वीट बनाने में भी। ऐसा नहीं है राइस के लिए टेक्नोलॉजी अच्छी है, वीट के लिए टेक्नोलॉजी खराब है, हम कहते हैं सेम टेक्नोलॉजी है, सेम कॉन्स्टेंट, कोई प्रॉब्लम इसके अंदर नहीं है, ये एजम्पशन है। तो एजम्पशन अगर याद करने हैं, दो गुड्स होने चाहिए, रिसोर्सेज फिक्स होंगी। पहला क्या है, दो गुड्स, दूसरा क्या है, रिसोर्सेज फिक्स हो सकती हैं। फिक्स रिसोर्सेज को आप ऑल्टरनेटिव में यूज कर सकते हो, कभी कुछ बनाने के लिए, कभी कुछ बनाने के लिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। रिसोर्सेज हंड्रेड परसेंट यूज होंगी, वेस्टेज नहीं होगा। बात आई समझ में? जो रिसोर्सेज हैं वो हंड्रेड वो क्या उनका जो यूटिलिटी है वो सेम नहीं होगा। क्लियर है? कोई रिसोर्सेज बहुत अच्छी हो सकती है, कोई खराब हो सकती है, और जो टेक्नोलॉजी का लेवल है वो हमेशा कांस्टेंट रहने वाला है। ये पांच अजम्पशंस हैं पीपीएफ की। कैरेक्टरिस्टिक क्या अभी मैंने लिखवाए थे, डाउनवर्ड स्लोपिंग है। स्लोप डाउनवर्ड क्यों करता है? क्योंकि जैसे जैसे हम राइस का प्रोडक्शन बढ़ा रहे थे, जैसे जैसे हम एक गुड का प्रोडक्शन बढ़ा रहे थे, वो दूसरे गुड का राइस का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हमें वीट का प्रोडक्शन कम करना पड़ा था। तो जब, जब भी आप एक गुड का प्रोडक्शन बढ़ाओगे, दूसरे गुड का प्रोडक्शन कम करना पड़ेगा। क्लियर है नहीं क्लियर है? आप जैसे जैसे राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज कर रहे थे, आपको वीट का प्रोडक्शन कम करना पड़ा था, जिसकी वजह से ग्राफ हमारा आगे की तरफ जा रहा था क्योंकि ये बढ़ रहा था, और नीचे की तरफ आ रहा था क्योंकि ये कम हो रहा था। बात आई समझ में? इसकी वजह से डाउनवर्ड स्लोपिंग बना। पीपीएफ क्या होता है? कॉन्केव शेप्ड होता है। कॉन्केव शेप क्यों होता है? Because of the increasing marginal rate of substitution, because of increasing MRT, because of increasing MRT. PPF concave shape क्यों है? पेपर में आया लिख दो बिकॉज ऑफ इंक्रीजिंग एमआरटी, उसके बाद आपको कुछ ज्यादा नहीं लिखना, उसमें आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब आता है अटेनेबल कॉम्बिनेशन, अनअटेनेबल कॉम्बिनेशन।
देखो ध्यान से, ये हमारा क्या है, पीपीएफ। क्लियर है? इस पीपीएफ के ऊपर कुछ पॉइंट्स होंगे। सपोज करो मैं इन तीन पॉइंट्स को नाम दे देता हूँ ए बी सी। पीपीएफ के बाहर भी कोई पॉइंट्स आ सकते हैं, मैंने दे दिया डी। पीपीएफ के अंदर भी पॉइंट आ सकता है ई। अगर मैं इससे बोलूंगा इसमें मेरे को ढूंढ के बताओ कौन कौन से पॉइंट जो है मैं अटेन कर सकता हूँ, तो मेरे को सोच के देखो, अगर आपके पास जितनी रिसोर्सेज हैं, जितनी भी सुविधाएं हैं, आप उनका हंड्रेड परसेंट यूज भी करते हो तो अभी आप पीपीसी की लाइन तक ही पहुंच सकते हो, तो अभी आप पीपीएफ की लाइन तक ही पहुंच सकते हो, उससे आगे नहीं जा सकते। तो अटेनेबल कौन से होंगे, ए बी सी और ई। ई भी आप अटेन कर सकते हो क्योंकि पीपीसी के अंदर आना है, ठीक है, इसको क्रॉस करके आप आगे पहुंचे होंगे। और ए बी सी को भी आप अचीव कर सकते हो। तो अटेनेबल जो पॉइंट्स है मेरे पास, अटेनेबल कॉम्बिनेशन जो है वो ए है, बी है, सी है और ई है। क्लियर है? डी को आप कभी भी अटेन नहीं कर सकते। डी को अटेन करने का मतलब है कि आपको आ, अगर मान के चलो मुझे डी को अटेन करना होता तो मेरा कुछ पीपीएफ इस तरीके से निकलता, यानी कि मुझे इसका भी प्रोडक्शन इंक्रीज करना पड़ेगा, इसका भी करना पड़ेगा, और इनका प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए मुझे और ज्यादा रिसोर्सेज चाहिए, जो रिसोर्सेज है नहीं, तो डी को तो आप कभी भी अटेन नहीं कर सकते। क्लियर है? तो अटेनेबल पॉइंट्स क्या है, ए बी सी और ई। इसमें से जो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन, यानी कि आपने रिसोर्सेज का हंड्रेड परसेंट यूज करके जो आउटपुट निकाला है वो ये तीन होंगे, ए बी सी, और ई क्या होगा, इसको आपने इनएफिशिएंट यूटिलाइज, यानी कि आपने अपने रिसोर्सेज को पूरा यूटिलाइज नहीं करा है, इस वजह से आपका जो आउटपुट है वो इस जगह पर रह गया है। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? ओके। अनअटेनेबल कॉम्बिनेशन कौन से होते हैं, जो कि इम्पॉसिबल टू अचीव होते हैं। डी को आप कभी भी अचीव नहीं कर सकते, आपको अपने रिसोर्सेज को इंक्रीज करना पड़ेगा। सेम रिसोर्सेज पे, सेम लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी पे कभी भी आप डी को आ, क्या नहीं कर सकते, अटेन नहीं कर सकते। आपको अपनी रिसोर्सेज टेक्नोलॉजी में इंप्रूवमेंट चाहिए होगा, तभी आप डी को अटेन कर सकते हो। फिर आता है शिफ्ट इन पीपीएफ। क्या आता है बच्चों? शिफ्ट इन पीपीएफ। आ जाइए, शिफ्ट का मतलब क्या होता है, पहला एग्जांपल लेके चलते हैं। देखो, जब भी शिफ्ट होगा, जब भी शिफ्ट होगा वो दो रीजन की वजह से होगा। पहला रीजन क्या होगा, टेक्नोलॉजी। कि टेक्नोलॉजी अच्छी हो गई तो आपके सेम रिसोर्सेज में भी पीपीएफ शिफ्ट कर जाएगा, यानी कि प्रोडक्शन बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा। दूसरा रिसोर्सेज। तो इन दो रीजन की वजह से ही शिफ्ट आएगा किसमें, पीपीएफ के अंदर। तो पहला केस लेके चलते हैं कि ये पुराना वाला पीपीएफ था, ये नया वाला पीपीएफ है। बच्चों क्या हो गया है, हमारा पीपीएफ राइटवर्ड शिफ्ट हो गया है। क्या हो गया है, राइटवर्ड शिफ्ट हो गया है। राइटवर्ड शिफ्ट होने का मतलब है कि जो हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो इंक्रीज कर गई है, प्रोडक्शन बढ़ गया है। पीपीएफ में हमेशा जब भी राइटवर्ड शिफ्ट आए तो समझ लेना हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ गई है। क्लियर है नहीं क्लियर है? प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा है। प्रोडक्शन ज्यादा कब होगा? जब टेक्नोलॉजी इंप्रूव करेगी या फिर जब रिसोर्सेज इंक्रीज कर जाएंगे। इन दो रीजन की वजह से ही होगा।
प्रोडक्शन कब बढ़ेगा? जब रिसोर्सेज बढ़ जाएंगे तब, और जब टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर जाएगी तब। अब देखो shift in PPF, rightward shift कब होता है? Rightward shift in PPF occurs when there is an advancement of technology, basically improvement in technology और या फिर ग्रोथ ऑफ रिसोर्सेज की हमारे रिसोर्सेज भी इंक्रीज कर गए in respect of both the goods. ये याद करने वाली चीज है। शिफ्ट का मतलब बच्चों वाई एक्सिस पे जो गुड है उसका भी प्रोडक्शन बढ़ा, एक्स एक्सिस पे जो गुड है उसका भी प्रोडक्शन बढ़ा, यानी कि दोनों गुड्स के केस में टेक्नोलॉजी और रिसोर्सेज इंक्रीज कर गई, जिसकी वजह से राइटवर्ड शिफ्ट हुआ। अब इसी का उल्टा हो जाएगा क्या बच्चों? लेफ्टवर्ड शिफ्ट, यानी कि पुराना वाला पीपीएफ ऐसा था, नया वाला पीपीएफ ये रहा। क्या हो गया बच्चों? लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गया। अब लेफ्टवर्ड शिफ्ट क्यों हुआ? वही दो रीजन की वजह से, लेकिन इस बार टेक्नोलॉजी इंप्रूव नहीं करी होगी, डिग्रेड करी होगी। क्या करी होगी? टेक्नोलॉजी डिग्रेड करी होगी, यानी कि बाढ़ आ गई, अर्थक्वेक आ गया, वॉर हो गया, जिसकी वजह से जो हमारे पास टेक्नोलॉजी थी वो बेकार हो गई, हमारी मशीन्स काम नहीं कर, अब हमारी जो मशीन्स थी जिनकी वजह से हम प्रोडक्शन बहुत अच्छे से कर पा रहे थे, वो मशीन सारी बेकार हो गई, बाढ़ के अंदर बह गई, अर्थक्वेक के अंदर टूट गई, ठीक है, ये सब हो गया, क्लियर है। और या फिर हमारी रिसोर्सेज तबाह हो गई, पहाड़ पे हम लोग खेती बाड़ी करते थे, लैंडस्लाइड आ गया, बेटा खेत ही चला गया, रिसोर्सेज ही चली गई। तो जहां पर रिसोर्सेज कम हो जाए या फिर टेक्नोलॉजी डिग्रेड हो जाए, उस केस में लेफ्टवर्ड शिफ्ट होता है, यानी कि हमारा प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी है वो कम हो गई, प्रोडक्शन की कैपेसिटी है कम हो गई। तो राइटवर्ड शिफ्ट मतलब प्रोडक्शन की कैपेसिटी इंक्रीज कर रही है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट मतलब प्रोडक्शन की कैपेसिटी डिक्रीज कर रही है। राइटवर्ड शिफ्ट कब होगा? जब टेक्नोलॉजी इंप्रूव करेगी या फिर रिसोर्सेज ग्रो करेंगे। लेफ्टवर्ड शिफ्ट कब होगा? जब टेक्नोलॉजी डिग्रेड करेगी या फिर रिसोर्सेज कम हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट होता है बच्चों रोटेशन। रोटेशन, रोटेशन का मतलब क्या देखते हैं। देखो पहले केस में बोला कि rotation on commodity, rotation for commodity on X axis, basically rotation on X axis, ठीक है। रोटेशन के लिए आप एक याद बात याद रखना कि रोटेशन हमेशा तभी होगा जब एक गुड के अंदर चेंज आएगा, एक गुड के अंदर चेंज आएगा, ठीक है, जब आपका एक गुड से रिलेटेड चेंजेस होंगे। तो पहला देखते हैं कि जब एक्स एक्सिस में चेंजेस होगा, ठीक है। तो मान के चलो एक ये वाला बना मेरा पीपीएफ, दूसरा पीपीएफ मेरा ये बना। तो इस केस में क्या देख रहे हो, आपका जो एक्स एक्सिस पर जो प्रोडक्शन था, वाई एक्सिस पर प्रोडक्शन आपका सेम है, वाई एक्सिस पर जो प्रोडक्शन है वो आपका सेम है, वाई एक्सिस पर प्रोडक्शन में कोई भी चेंजेस नहीं आया, देख पा रहे होंगे। लेकिन एक्स एक्सिस के प्रोडक्शन में क्या आया, इंक्रीमेंट आया। तो यानी कि एक्स एक्सिस से रिलेटेड जो एक्स एक्सिस पे जो गुड होगा, एक्स एक्सिस पे हमारा राइस था, तो राइस से रिलेटेड हमारी टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर गई होगी या फिर रिसोर्सेज इंक्रीज कर गई होंगी, रीजन वही रहेगा। बस देखना है रोटेशन का मतलब एक गुड के अंदर चेंज आएगा और शिफ्टिंग का मतलब दोनों गुड्स के अंदर चेंज आएगा, ठीक है। तो जब हमारा राइटवर्ड शिफ्ट करा तो इसका मतलब क्या है, टेक्नोलॉजी इंप्रूवमेंट और इंक्रीज इन रिसोर्सेज।
For the production of community on the X axis, जो एक्स एक्सिस पे कोई भी कम्युनिटी होगी उसके रिलेटेड। क्लियर है नहीं क्लियर है? और लेफ्ट पर रोटेशन कब होगा, यानी कि लेफ्ट की साइड कब आ जाएगा? आप देख पा रहे हो दोनों केसेस में वाई का जो पॉइंट है वो सेम है, वाई के प्रोडक्शन में कोई भी चेंज नहीं आ रहा। तो जब भी एक्स का प्रोडक्शन इंक्रीज करेगा तो दो रीजन की वजह से है कि टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर गई होगी, रिसोर्सेज बढ़ गए होंगे, और जब डिक्रीज करेगा टेक्नोलॉजी डिग्रेड कर गई होगी, रिसोर्सेज कम हो गए होंगे। बात ही समझ में आनी आई। तो ये तो एक्स एक्सिस से रिलेटेड था। अगर मैं वाई एक्सिस की बात करूं तो वाई एक्सिस के लिए कुछ इस तरीके से बनेगा कि एक्स एक्सिस में कोई भी चेंज नहीं आएगा, एक्स एक्सिस में कोई भी चेंज नहीं आएगा, लेकिन वाई एक्सिस में चेंजेस आएंगे। तो जो कम्युनिटी मेरी वाई एक्सिस पर होगी, जो कमोडिटी मेरी वाई एक्सिस पर होगी, जो प्रोडक्ट मेरा वाई एक्सिस पर होगा उसके अंदर ही खाली चेंज आ रहा है। तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी जो चेंज होगी वो वाई एक्सिस से रिलेटेड होगी। तो बेटा ग्राफ ऊपर की साइड कब जाएगा, राइटवर्ड शिफ्ट कब करेगा ग्राफ, राइटवर्ड रोटेट कब करेगा, जब वाई एक्सिस से रिलेटेड जो टेक्नोलॉजी होगी और जो रिसोर्सेज होगी वो दोनों इंक्रीज कर रही हैं। और नीचे की साइड ग्राफ यानी कि लेफ्टवर्ड रोटेशन कब करेगा ग्राफ, जब हमारी वाई से रिलेटेड जो टेक्नोलॉजी है वो डिग्रेड कर गई, या फिर वाई से रिलेटेड जो रिसोर्सेज हैं वो क्या हो गए, कम हो गए। तो बेसिकली इतनी सी बात है। आपको अगर मैं पूरे पीपीएफ का शिफ्टिंग और रोटेशन की बताऊं, शिफ्टिंग तब होगा जब दोनों गुड्स के अंदर चेंज आएंगे, रोटेशन तब होगा जब किसी एक गुड के अंदर चेंज आएगा। राइटवर्ड शिफ्ट मतलब प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज हो रही है। प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज दो रीजन की वजह से होगी, रिसोर्सेज, टेक्नोलॉजी। अगर रिसोर्सेज इंप्रूव कर रही हैं या फिर रिसोर्सेज सॉरी टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर रही है या फिर रिसोर्सेज इंक्रीज कर रही है, तो rightward shift in the PPF in case of both the goods. ठीक है, दोनों गुड्स के केस में टेक्नोलॉजी भी इंप्रूव करनी चाहिए और रिसोर्सेज भी इंक्रीज करने चाहिए। अगर हमारा प्रोडक्शन कम हो रहा है, इसका मतलब लेफ्टवर्ड शिफ्ट, तो लेफ्टवर्ड शिफ्ट का मतलब दोनों गुड्स के केस में टेक्नोलॉजी डिग्रेड करेगी और रिसोर्सेज कम हो जाएंगे। रोटेशन का मतलब किसी एक गुड के केस में, चाहे एक्स एक्सिस चाहे वाई एक्सिस। जब हम एक्स एक्सिस की बात करेंगे तो जो कमोडिटी हमारी एक्स एक्सिस पर है, तो राइटवर्ड रोटेशन तब होगा जब एक्स एक्सिस वाली कमोडिटी के केस में टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर जाएगी और रिसोर्सेज इंक्रीज कर जाएंगे। और एक्स एक्सिस के केस में लेफ्टवर्ड रोटेशन तब होगा जब हमारी टेक्नोलॉजी डिग्रेड कर जाएगी या फिर रिसोर्सेज कम हो जाएंगे। ठीक है, सेम हमारा वाई एक्सिस के केस में है। वाई एक्सिस के केस में हम बात करें तो एक्स एक्सिस में कोई भी चेंज नहीं आएगा, लेकिन अगर वाई एक्सिस के केस में राइटवर्ड रोटेशन हो रहा है तो हमारा इसका मतलब यह है कि वाई एक्सिस का जो टेक्नोलॉजी है वो इंप्रूव करी होगी या फिर रिसोर्सेज इंक्रीज कर गए होंगे। अगर वाई एक्सिस लेफ्टवर्ड रोटेट हो रहा है यानी कि नीचे की साइड ग्राफ आ रहा है, तो हमारी टेक्नोलॉजी डिग्रेड कर गई होगी या फिर रिसोर्सेज कम हो गए होंगे। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। ठीक है, आई होप आप लोगों को पूरा ये चैप्टर डिटेल में समझ में आ गया होगा। ठीक है, ये वन शॉट आपके लिए बहुत ज्यादा स्पेशल होने वाला है, आपके मिड टर्म के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। प्लीज कमेंट बॉक्स में इस वन शॉट आपको कैसा लगा ये जरूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। तब तक के लिए good bye everyone, take care.